नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with Raj में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को Rajan Series के अतिलघुत्तरीय प्रश्नों की महा मैराथन क्लास कराऊंगा। तो इसके लिए मेरे वीडियो को एंड तक देखिए और इस वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। देखिए, पहला प्रश्न है, दो सिक्कों को एक साथ उछाला जाता है तो दोनों सिक्कों पर एक साथ शीर्ष आने की संभावना ज्ञात कीजिए। दो सिक्कों को एक साथ उछाला जाता है तो दोनों सिक्कों पर एक साथ शीर्ष आने की संभावना ज्ञात कीजिए। ये क्वेश्चन देख लीजिए, डीएलएड 2020 में पूछा गया है। तो यहाँ पर देखिए, दोनों सिक्कों को एक साथ शीर्ष आने की प्रायिकता क्या हो जाएगी, एक बटे चार हो जाएगी। देखिए यहाँ पर दो सिक्कों को जब एक साथ उछाला जाएगा तो देखिए इसकी कुल जो है चार घटनाएं होंगी। और देखिए इस तरीके से कौन-कौन सी चार घटनाएं होंगी। देखिए एक में देखिए टेल आ सकता है और दूसरे में हेड आ सकता है, और इसी प्रकार से देखिए एक में हेड और दूसरे में टेल आ सकता है, और दोनों में टेल आ सकता है और दोनों में हेड आ सकता है। तो इस प्रकार से देखिए ये चार घटनाएं कुल बनेंगी। और देखिए हेड जो है केवल दोनों में एक बार आ सकता है। तो इस प्रकार से जो कुल घटनाएं हैं वो चार हो जाएंगी और अनुकूल घटनाएं एक हो जाएंगी, और प्रायिकता बराबर होता है अनुकूल घटना बटे कुल घटना। तो यहाँ पर एक बटे चार इसकी प्रायिकता हो जाएगी। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक लंबवृत्तीय बेलन के आधार का क्षेत्रफल 100 वर्ग सेंटीमीटर है, यदि बेलन की ऊंचाई 10 सेंटीमीटर है तो बेलन का आयतन ज्ञात कीजिए। एक लंबवृत्तीय बेलन के आधार का क्षेत्रफल 100 वर्ग सेंटीमीटर है, यदि बेलन की ऊंचाई 10 सेंटीमीटर है तो बेलन का आयतन ज्ञात कीजिए। ये क्वेश्चन भी देख लीजिए, 2020 में पूछा गया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर देखिए लंबवृत्तीय बेलन के आधार का क्षेत्रफल दिया हुआ है। आधार का क्षेत्रफल का मतलब पाई आर स्क्वायर यहाँ पर दिया हुआ है 100 वर्ग सेंटीमीटर, और बेलन की ऊंचाई दी हुई है और बेलन का आयतन ज्ञात करना है। तो यहाँ से देखिए पाई आर स्क्वायर बराबर 100 रखेंगे और यहाँ से फिर आर स्क्वायर का मान निकाल लेंगे। देखिए चाहे आर स्क्वायर का मान निकालें और चाहे आर का मान निकालें, क्योंकि यहाँ पर देखिए जो बेलन का आयतन होता है फार्मूले में यहाँ पर देखिए आर स्क्वायर ही होता है, इसलिए यहाँ पर आर स्क्वायर का मान निकालें तब भी इसमें जो है आसानी से रख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए इसीलिए आर का मान नहीं आर स्क्वायर का मान निकाला गया है। तो यहाँ पर देखिए 100 बटे पाई हो जाएगा और 100 बटे पाई करेंगे, उसके बाद फिर देखिए पाई का मान रख देंगे बाईस बटे सात, तो सात ऊपर चला जाएगा तो 100 गुणे सात बटे बाईस हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए आर स्क्वायर की जगह पर जो है 100 गुणे सात बटे बाईस रख देंगे। तो यहाँ पर देखिए आर स्क्वायर की जगह पर जो है 100 गुणे सात बटे बाईस रख दिया गया है। और देखिए एच जो है दस है, तो यहाँ पर h की जगह पर दस रख दिया गया है और पाई का मान यहाँ पर देखिए बाईस बटे सात रख दिया गया है। अब यहाँ पर देखिए सात से सात कैंसिल हो जाएगा और बाईस से बाईस कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पर देखिए सौ गुणे दस आएगा, तो सौ गुणे दस करेंगे तो एक हज़ार हो जाएगा, यानी कि बेलन का आयतन एक हज़ार घन सेंटीमीटर हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, समीकरण एक्स स्क्वायर प्लस सात एक्स प्लस दस बराबर जीरो को हल कीजिए। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, दस के गुणनखंड करेंगे। तो दस के गुणनखंड करेंगे तो दो पंचे दस, यानी कि दो और पाँच आएगा इसका गुणनखंड। देखिए दो गुणे पाँच, अब इसको जोड़ घटा करके हमको सात लाना है, तो यहाँ पर देखिए पाँच में दो जोड़ेंगे तो सात हो जाएगा। तो इसी तरीके से यहाँ पर देखिए तोड़ लिया गया है, दो में पाँच जोड़ दिया गया है तो यहाँ पर देखिए सात हो जाएगा। अब आगे देखते हैं, आगे देखिए यहाँ पर x कॉमन ले लिया गया है, तो x कॉमन लेंगे तो यहाँ पर देखिए x प्लस टू टू बच जाएगा और फिर दो के जोड़े में से फाइव कॉमन ले लेंगे तो x प्लस टू बच जाएगा और बराबर जीरो हो जाएगा। अब इन दोनों में से देखिए x प्लस टू कॉमन ले लेंगे तो यहाँ से देखिए x बच जाएगा और यहाँ से फाइव बच जाएगा। तो इस प्रकार से एक ब्रैकेट में हो जाएगा x प्लस टू और एक ब्रैकेट में हो जाएगा x प्लस फाइव बराबर जीरो। अब यहाँ से देखिए एक बार x प्लस टू बराबर जो है जीरो ले लेंगे तो यहाँ से देखिए x बराबर माइनस का टू आ जाएगा और एक बार जो है क्या करेंगे x प्लस फाइव बराबर जीरो ले लेंगे तो यहाँ पर देखिए x बराबर माइनस का फाइव आ जाएगा, यानी कि इसके जो x के मान आएंगे वो आएगा माइनस का टू और माइनस का फाइव। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, एक वृत्त की त्रिज्या दूसरे वृत्त की त्रिज्या की चार गुनी है, दोनों वृत्तों के क्षेत्रफल का अनुपात ज्ञात कीजिए। एक वृत्त की त्रिज्या दूसरे वृत्त की त्रिज्या की चार गुनी है, दोनों वृत्तों के क्षेत्रफल का अनुपात ज्ञात कीजिए। ये क्वेश्चन भी देख लीजिए 2020 में पूछा गया है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर देखिए जो है एक वृत्त की त्रिज्या जो है कहा गया है कि दूसरे वृत्त की त्रिज्या के चार गुनी है, तो एक वृत्त की त्रिज्या हम क्या मान लेंगे, आर मान लेंगे, और दूसरे वृत्त की त्रिज्या क्या मान लेंगे, उसके चार गुनी यानी कि चार आर मान लेंगे। तो इस प्रकार से देखिए प्रथम वृत्त का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर, यानी कि यहाँ पर देखिए जो है त्रिज्या केवल आर ही मानी गई है, तो यहाँ पर इसका जो है क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। और दूसरे वृत्त का क्षेत्रफल निकालेंगे तो देखिए आर की जगह पर फोर आर रखेंगे तो यहाँ पर पाई और फोर आर का होल स्क्वायर हो जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर देखिए अब दोनों वृत्तों के क्षेत्रफल का अनुपात निकालेंगे तो यहाँ पर देखिए ऊपर जो है पहले वृत्त का क्षेत्रफल रखेंगे और नीचे दूसरे वृत्त का क्षेत्रफल रखेंगे। तो यहाँ पर देखिए पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा और आर से आर स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पर देखिए चार का स्क्वायर है तो चार चौक सोलह हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर एक बटे सोलह आ जाएगा। एक बटे सोलह का मतलब एक अनुपात सोलह जो है दोनों वृत्तों के क्षेत्रफल का अनुपात हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए ए बी सी डी एक चक्रीय चतुर्भुज है, ए बी सी डी एक चक्रीय चतुर्भुज है। यदि ए बराबर पचपन डिग्री, यानी कि यहाँ पर देखिए ए बराबर पचपन डिग्री ये कोण दिया हुआ तथा कोण बी बराबर जो है साठ डिग्री दिया हुआ है, तो कोण सी तथा डी का मान ज्ञात कीजिए। ये क्वेश्चन भी 2020 में पूछा गया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आसान भी। यहाँ पर देखिए ये दोनों कोण पूछे गए हैं, तो आप लोगों को एक प्रमेय पढ़ाई गई है कि चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का योग 180 डिग्री होता है। तो यहाँ पर देखिए जो ये कोण है ये 55 डिग्री है, तो यहाँ पर क्या करेंगे 180 में से 55 डिग्री घटा देंगे तो यहाँ पर देखिए 125 डिग्री आ जाएगा। और इसी तरीके से इस कोण और इस कोण का योग करेंगे तो ये भी 180 डिग्री के बराबर होगा। और जो है ये कोण देखिए 60 डिग्री दिया हुआ, तो क्या करेंगे 180 में से 60 घटा देंगे तो 120 डिग्री आ जाएगा। तो इस प्रकार से ये दोनों कोण आसानी से निकल आएंगे। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number six, sine thirty degree plus cos sixty degree plus tan पैंतालीस डिग्री का मान ज्ञात कीजिए। ये क्वेश्चन भी देख लीजिए 2020 में पूछा गया है। यहाँ पर देखिए साइन थर्टी डिग्री का मान कितना होता है, तो साइन थर्टी डिग्री का मान होता है देखिए वन अपान टू। उसके बाद कॉस सिक्सटी डिग्री, देखिए तो कॉस सिक्सटी डिग्री का मान भी वन अपान टू होता है और बीच में प्लस है तो प्लस लगा लेंगे। और उसके बाद देखिए टेन पैंतालीस का मान वन होता है। अब देखिए यहाँ पर एक बटे दो, एक बटे दो को जोड़ेंगे, यानी कि यहाँ पर आधा, एक बटे दो का मतलब क्या होता है आधा, आधा में आधा जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा पूरा, यानी कि एक हो जाएगा। और फिर यहाँ पर एक और जुड़ रहा तो यहाँ पर एक और एक को जोड़ेंगे तो दो आ जाएगा। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए आठ हज़ार का घनमूल ज्ञात कीजिए, आठ हज़ार का घनमूल ज्ञात कीजिए। ये क्वेश्चन देख लीजिए 2019 में पूछा गया है, यानी कि अभी तक 2020 के क्वेश्चन चल रहे थे, अब 2019 के क्वेश्चन देखिए शुरू हुए हैं। यहाँ पर देखिए 8000 का घनमूल पूछा गया है। तो यहाँ पर देखिए 8000 का घनमूल का मतलब चाहे आप 8000 को इस तरीके से करड़ी के अंदर लिख लें और यहाँ पर देखिए जो है करड़ी घात तीन लगा लें, और चाहे तो आप इस तरीके से लिख सकते हैं 8000 की पावर एक बटे तीन, इस तरीके से भी इसको लिखा जा सकता है। तो इसका मतलब क्या है कि 8000 का घनमूल हमें जो है ज्ञात करना है। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से 8000 की पावर एक बटे तीन लिखा गया है। अब यहाँ पर देखिए 8000 को आठ गुणे एक हज़ार के रूप में लिखा जा सकता है। देखिए यहाँ पर डायरेक्ट आप जो है 8000 का घनमूल निकाल सकते हैं गुणनखंड करके, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर आपको उस तरीके से ना निकालना पड़े इसलिए उससे आसान विधि यहाँ पर बताई जा रही है।
तो यहाँ पर देखिए आठ गुणे एक हज़ार कर लेंगे और फिर देखिए आठ का घनमूल आप लोगों को पता है कितना होता है, दो होता है और एक हज़ार का घनमूल दस होता है, तो दस दुन्ना बीस हो जाएगा, यानी कि दोनों का गुणा कर लेंगे तो बीस हो जाएगा। तो वही काम यहाँ पर किया गया है। देखिए यहाँ पर आठ के गुणनखंड यानी कि आठ और एक हज़ार को अलग अलग कर लिया गया है, तो यहाँ पर आठ के गुणनखंड करेंगे तो दो गुणे दो गुणे दो हो जाएगा और एक हज़ार के गुणनखंड करेंगे तो दस गुणे दस गुणे दस हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए दो की पावर तीन हो जाएगा और यहाँ पर होल पावर एक बटे तीन है तो यहाँ पर एक बटे तीन पावर में और हो जाएगा गुणे के रूप में। और फिर देखिए दस की पावर तीन यहाँ से हो जाएगा और देखिए इसकी होल पावर एक बटे तीन दिया हुआ है तो ये भी गुणे के रूप में हो जाएगा। अब यहाँ से देखिए तीन से तीन कैंसिल हो जाएगा और यहाँ से भी तीन से तीन कैंसिल हो जाएगा, तो इस प्रकार से केवल जो है बचेगा यहाँ पर दो और दस, तो इस प्रकार से दस दुन्ना बीस हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ, सोलह एक्स स्क्वायर माइनस पच्चीस बराबर जीरो को हल कीजिए। ये क्वेश्चन भी 2019 में पूछा गया है। देखिए सोलह एक्स स्क्वायर बरा जो है माइनस पच्चीस बराबर जीरो दिया हुआ है, इसको हल करना है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, सोलह एक्स स्क्वायर को इधर ही रखेंगे और पच्चीस को पक्षांतर कर देंगे। तो देखिए पच्चीस इधर माइनस में है तो इधर जाएगा प्लस में हो जाएगा और उसके बाद फिर एक्स स्क्वायर को इधर ही रखेंगे और सोलह को भी उधर भेज देंगे तो यहाँ पर हो जाएगा पच्चीस बटे सोलह। और फिर यहाँ पर देखिए स्क्वायर एक्स का हटाएंगे तो इधर रूट लग जाएगा, तो रूट के अंदर हो जाएगा पच्चीस बटे सोलह और पच्चीस का वर्गमूल देखिए पाँच होता है और सोलह का वर्गमूल चार होता है, तो इस प्रकार से पाँच बटे चार इसका आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नौ, बारह बारह तेरह बारह दस का बहुलक बताइए। ये क्वेश्चन भी देख लीजिए 2019 में पूछा गया है। तो यहाँ पर देखिए बारह सबसे अधिक बार आया है तो इसका बहुलक क्या हो जाएगा, बारह ही हो जाएगा। तो बहुलक ज्ञात करना बहुत ही आसान है, यानी कि जो पद सबसे अधिक बार आया हो वही उसका बहुलक हो जाता है। तो यहाँ पर बारह इसका बहुलक हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, दस सेंटीमीटर लंबे और 3.5 सेंटीमीटर चौड़े आयत को लंबाई के परितः घुमाने पर बने बेलन के आयतन को ज्ञात कीजिए। 10 सेंटीमीटर लंबे और 3.5 सेंटीमीटर चौड़े आयत को लंबाई के परितः घुमाने पर बने बेलन के आयतन को ज्ञात कीजिए। देखिए ये क्वेश्चन जितनी किताबों में मिलता है उतनी किताबों में अलग अलग टाइप से लगा हुआ मिलता है। तो यहाँ पर देखिए कहा गया है कि लंबाई के परितः घुमाने पर, तो देखिए जब लंबाई के परितः घुमाएंगे तो लंबाई ही त्रिज्या मानेंगे और जब चौड़ाई के परितः घुमाएंगे तो चौड़ाई उसकी त्रिज्या मानेंगे। ये आप लोग विशेष रूप से ध्यान रखना। और यहाँ पर ये क्वेश्चन गलत लगा हुआ तो इस तरीके से आप लोग इसको नहीं सॉल्व करना है। और जो दूसरा टाइप है वो आप लोगों को पहले ही सॉल्व कराया जा चुका है, तो उसी तरीके से आपको सॉल्व करना है। यानी कि जब जो है कहा जाए कि लंबाई के परितः घुमाया जा रहा है तो आपको त्रिज्या लंबाई लेना है, और जब कहा जाए कि चौड़ाई के परितः घुमाया जा रहा है तब आपको त्रिज्या जो है वो चौड़ाई लेना है, ये विशेष रूप से ध्यान रखना। और यहाँ पर जो है जब त्रिज्या आप मान लेंगे तो उसके विपरीत जो दूसरी भुजा दी हुई है उसको आप क्या मान लेंगे, उसको ऊंचाई मान लेंगे। तो इस प्रकार से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेना है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है समीकरण x square plus nine minus six x बराबर जीरो को हल कीजिए। ये क्वेश्चन भी देख लीजिए 2019 में पूछा गया है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे कि जो है इसको x की घटती घातों के रूप में लिख लेंगे। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले x square हो जाएगा और उसके बाद फिर x वाला पद हो जाएगा और उसके बाद फिर अचल पद हो जाएगा, बराबर जीरो कर लेंगे। उसके बाद फिर यहाँ पर देखिए क्या करेंगे, ये जो है x minus three के होल स्क्वायर का फार्मूला लिखा हुआ है, यानी कि x minus three के होल स्क्वायर का फार्मूला खोलेंगे तो x square यानी कि x square हो जाएगा और फिर यानी कि ए स्क्वायर करेंगे तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा और फिर प्लस बी स्क्वायर, तो प्लस बी स्क्वायर करेंगे तो तीन त्रिक का नौ हो जाएगा और माइनस का टू ए बी करेंगे तो देखिए तीन दूना छः यानी कि सिक्स एक्स हो जाएगा। तो इस प्रकार से यही देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है। तो यहाँ पर देखिए ये x minus three के होल स्क्वायर का ये फार्मूला बन रहा है, यानी कि ये इसके जो गुणनखंड होंगे वो क्या हो जाएंगे, x minus three और x minus three double बार, यानी कि इसका होल स्क्वायर हो जाएगा। और यहाँ से देखिए जब मान निकालेंगे तो मान क्या होगा, तो यहाँ पर देखिए मान इसके x बराबर थ्री थ्री हो जाएंगे, यानी कि मान दो ही निकलेंगे और दोनों मान क्या होंगे, समान होंगे। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, काट 45 डिग्री माइनस साइन स्क्वायर 45 degree minus cos square 45 degree plus sine 90 degree को हल कीजिए। ये क्वेश्चन भी देख लीजिए 2019 में पूछा गया है। तो यहाँ पर देखिए काट 45 डिग्री का मान वन होता है तो वन रख देंगे और साइन 45 डिग्री का मान वन अपान रूट टू होता है तो वन अपान रूट टू रखेंगे और इसका स्क्वायर कर देंगे। फिर यहाँ पर देखिए कास 45 का मान भी वन अपान रूट टू होता है तो वन अपान रूट टू रखेंगे और इसका भी स्क्वायर कर देंगे। और फिर साइन 90 का मान कहा गया तो साइन 90 का मान वन होता है तो वन रख देंगे। और फिर यहाँ पर देखिए वन हो जाएगा और यहाँ पर देखिए वन अपान रूट टू का स्क्वायर करेंगे तो देखिए वन का स्क्वायर वन ही होता है और रूट टू का स्क्वायर टू हो जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर वन अपान टू हो जाएगा और इसी तरीके से वन अपान टू यहाँ भी हो जाएगा और फिर प्लस का वन है तो प्लस का वन कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए माइनस का टू सॉरी माइनस का वन अपान टू और माइनस का वन अपान टू जोड़ देंगे, क्योंकि माइनस माइनस जुड़कर माइनस होते हैं, यानी कि माइनस के जो पद होते हैं वो आपस में जुड़ जाते हैं लेकिन चिन्ह माइनस का लगता है। तो यहाँ पर माइनस का वन अपान टू और माइनस का वन अपान टू जुड़ेगा तो माइनस का क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, यानी कि आधा माइनस का जुड़ेगा और फिर आधा उसी में माइनस का जुड़ेगा तो माइनस का पूरा हो जाएगा, यानी कि माइनस का एक हो जाएगा। और फिर एक प्लस का एक और एक माइनस का एक दोनों आपस में कट जाएंगे तो यहाँ पर एक प्लस का बच जाएगा, तो वही यहाँ पर देखिए आंसर आ जाएगा। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा।
अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेरह, वह छोटी सी छोटी प्राकृतिक संख्या ज्ञात कीजिए जिसे देखिए एक लाख चौरानबे हज़ार चार सौ इक्यानबे में से घटाने पर शेषफल पूर्ण वर्ग हो जाए। ये क्वेश्चन देख लीजिए 2018 में पूछा गया है, यानी कि अभी तक 2019 के क्वेश्चन सॉल्व कराए जा रहे थे और अब ये 2018 का क्वेश्चन है। तो यहाँ पर देखिए इसका क्या करना है कि सबसे पहले हमको जो है इसका वर्गमूल निकालना है और वर्गमूल निकालने के बाद यहाँ पर देखना है कि देखिए नीचे कोई संख्या शेष तो नहीं बच रही है। तो यहाँ पर देखिए क्या करेंगे, भाग विधि से वर्गमूल निकालेंगे और वर्गमूल निकालने पर यहाँ पर देखिए सबसे नीचे एक संख्या शेष बच रही है और वो है दस। तो यहाँ पर देखिए वर्गमूल जब निकालेंगे तो जो संख्या नीचे शेष बचे वही संख्या जो है इसमें से घटा देंगे तो ये संख्या पूर्ण वर्ग हो जाएगी। और यही यहाँ पर कहा गया है कि वह छोटी से छोटी प्राकृतिक संख्या ज्ञात कीजिए जिसे देखिए एक लाख चौरानबे हज़ार चार सौ इक्यानबे में से घटाने पर शेषफल पूर्ण वर्ग हो जाए। तो यहाँ पर देखिए जो संख्या लास्ट में शेष बच रही वही संख्या घटाने पर यह संख्या पूर्ण वर्ग हो जाएगी। तो यहाँ पर उत्तर क्या लिखेंगे, उत्तर लिखेंगे दस, यानी कि ये संख्या घटाने पर संख्या पूर्ण वर्ग हो जाएगी। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौदह, x square minus x minus सात का गुणनखंड कीजिए। ये क्वेश्चन भी देख लीजिए दो हज़ार अट्ठारह में पूछा गया है, लेकिन यहाँ पर देखिए ये क्वेश्चन गलत दिया हुआ है। जो 2018 के पेपर में पूछा गया है वो यहाँ पर देखिए सात की बजाय छः है, ये यहाँ पर राजन की सीरीज में गलत दिया हुआ है। और यहाँ पर देखिए जब छः कर लेंगे सात की जगह पर तो इसके आसानी से गुणनखंड हो सकते हैं, और जब यहाँ पर छः नहीं करेंगे तब जो है इसको श्रीधराचार्य विधि से करना पड़ेगा और वही काम यहाँ पर किया गया है। यहाँ पर देखिए छः की जगह पर सात रखा गया है और फिर जो है यहाँ पर श्रीधराचार्य विधि से जो है x के फार्म जो है मान निकाले गए हैं। यहाँ पर देखिए गुणनखंड करने के लिए कहा गया है और जो है x की वैल्यू निकालने के लिए नहीं कहा गया, लेकिन श्रीधराचार्य विधि से यहाँ पर x की वैल्यू निकाली गई है। तो यहाँ पर ये जो सवाल है ये गलत लगा हुआ है, यानी कि आप लोगों को क्या करना है, x की वैल्यू नहीं निकालना है, इसके गुणनखंड करने हैं। और यहाँ पर देखिए सात की बजाय क्या है, छः है। फिलहाल हम जो 2018 का पेपर सॉल्व कराए हैं उसमें आप लोगों को दोनों तरीके बता दिए गए हैं, यानी कि यहाँ पर अगर छः आ जाए तब कैसे सॉल्व करेंगे और अगर सात आ जाए तब कैसे सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर देखिए छः अगर आ जाएगा तब तो आप साधारण तरीके से उसको कर सकते हैं, और अगर सात आ जाए तो सात अगर आए तो आपको श्रीधराचार्य विधि लगानी पड़ेगी, यानी कि माइनस बी और plus minus under root b square minus four a c upon two a, ये फार्मूला लगाना पड़ेगा। और फिर इस फार्मूले की सहायता से देखिए ये मान आ जाएंगे एक्स के।
यहाँ पर देखिए x के वही मान अलग अलग लिख दिए गए हैं, यानी कि एक बार प्लस में और एक बार माइनस में। तो अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है sec thirty degree minus two cot पैंतालीस डिग्री प्लस माइनस चार बटे under root three sine thirty degree plus two cos zero degree का मान ज्ञात कीजिए। ये क्वेश्चन भी देख लीजिए 2018 में पूछा गया है। तो यहाँ पर देखिए सेक थर्टी डिग्री का मान कितना होता है, तो सेक थर्टी डिग्री का मान होता है two upon under root three, यानी कि देखिए कास थर्टी डिग्री का मान under root three by two होता है, तो सेक थर्टी उसका उल्टा हो जाएगा, यानी कि two upon under root three हो जाएगा। फिर माइनस टू काट पैंतालीस डिग्री है, तो यहाँ पर देखिए काट पैंतालीस डिग्री का मान वन होता है, तो टू इंटू वन हो जाएगा। और फिर देखिए ये जो माइनस लगा है ये माइनस आगे आ जाएगा, तो यहाँ पर माइनस का चार बटे अंडर रूट थ्री हो जाएगा। यहाँ पर देखिए फाइव लिखा है, ये गलत यहाँ पर प्रिंट होगा, यहाँ पर थ्री होगा, इसको आप लोग संशोधित कर लीजिए। तो यहाँ पर चार बटे अंडर रूट थ्री हो जाएगा और फिर गुणे साइन थर्टी डिग्री का मान वन अपान टू होता है, तो यहाँ पर वन अपान टू रख देंगे और plus two into cos zero degree का मान रख देंगे। तो देखिए कास जीरो डिग्री का मान वन होता है, तो यहाँ पर वन रख देंगे और फिर देखिए आगे इसको सॉल्व कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए two upon under root three हो जाएगा और टू का वन से गुणा करेंगे तो टू हो जाएगा और फिर देखिए चार को जो है दो से भाग कर लेंगे तो यहाँ पर दो आएगा और फिर बटे अंडर रूट थ्री आ जाएगा। यहाँ पर देखिए बता ही चुके हैं अंडर रूट थ्री है, तो यहाँ पर अंडर रूट थ्री आ जाएगा और फिर दो का जो है वन से गुणा करेंगे तो यहाँ पर दो आ जाएगा। तो इस प्रकार से देखिए यहाँ पर अब क्या करेंगे, इस दो से इस दो को कैंसिल कर देंगे और इस दो अपान देखिए दो बटे अंडर रूट थ्री को दो बटे अंडर रूट थ्री से कैंसिल कर देंगे, क्योंकि एक प्लस में है और एक माइनस में है, तो इस प्रकार से यहाँ पर जीरो आ जाएगा। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है दो सिक्का उछालने पर क्या परिणाम प्राप्त होंगे, यानी कि दो सिक्के अगर उछाले जाएं तो क्या परिणाम प्राप्त होंगे। ये क्वेश्चन भी देख लीजिए 2018 में पूछा गया है। तो देखिए दो सिक्कों को अगर साथ में उछाला जाए तो चार परिणाम प्राप्त होंगे, ये मैं आप लोगों को पहले ही बता चुका हूँ। तथा दो सिक्कों को उछालने पर इसकी प्रायिकता क्या होगी, तो देखिए दो सिक्के उछाले जा रहे हैं तो यहाँ पर जो है अनुकूल घटनाएं दो हो जाएंगी और कुल घटनाएं चार हो जाएंगी, तो यहाँ पर दो बटे चार हो जाएगा और इसको सरल कर लेंगे तो एक बटे दो हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये इसकी प्रायिकता हो जाएगी। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्रह, किसी शंकु की तिरछी ऊंचाई 21 सेंटीमीटर है, किसी शंकु की तिरछी ऊंचाई 21 सेंटीमीटर है, त्रिज्या 8 सेंटीमीटर है, शंकु का वक्र पृष्ठ ज्ञात कीजिए, शंकु का वक्र पृष्ठ ज्ञात कीजिए। ये क्वेश्चन भी देख लीजिए 2018 में पूछा गया है। तो यहाँ पर देखिए जो है क्या करेंगे कि शंकु के वक्र पृष्ठ का फार्मूला लगा देंगे। तो देखिए शंकु के वक्र पृष्ठ का फार्मूला होता है पाई आर एल, और यहाँ पर देखिए आर दिया हुआ है आठ सेंटीमीटर और एल दिया हुआ है इक्कीस सेंटीमीटर। तो सीधे से हम क्या करेंगे, इसी फार्मूले में ये मान रख लेंगे। तो यहाँ पर देखिए पाई का मान बाईस बटे सात हो जाएगा और आर का मान आठ हो जाएगा और एल का मान इक्कीस हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए सात से इक्कीस को सरल कर लेंगे तो सात त्रिक इक्कीस हो जाएगा और फिर आठ का तीन से गुणा करेंगे तो आठ त्रिक चौबीस हो जाएगा और गुणे बाईस कर लेंगे और फिर देखिए बाईस का चौबीस से गुणा करेंगे तो पाँच सौ अट्ठाईस हो जाएगा। तो इस प्रकार से शंकु का वक्र पृष्ठ पाँच सौ अट्ठाईस वर्ग सेंटीमीटर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए करणी के अंदर लिखा हुआ 343 और करणी घात तीन दिया हुआ है, यानी कि इसका घनमूल निकालना है और गुणे पाँच सौ छिहत्तर अंडर रूट के अंदर दिया हुआ है, यानी कि इसका वर्गमूल निकालना है और दोनों का यानी कि एक का घनमूल और एक का वर्गमूल निकाल करके इनका गुणा करना है। कहा गया है को सरल कीजिए। ये क्वेश्चन भी 2018 में पूछा गया है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, देखिए 343 का घनमूल होता है सात और 576 का वर्गमूल होता है 24। तो इस तरीके से सात और चौबीस का गुणा कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर 148 आ रहा है, 148 नहीं होगा। यहाँ पर देखिए सात और चौबीस का गुणा करेंगे तो सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस का आठ हो जाएगा और फिर सात दूनी चौदह और चौदह में जो दो जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा सोलह, यानी कि एक सौ अड़सठ आएगा। तो ये भी आप लोग करेक्शन कर लीजिएगा, यानी कि यहाँ पर एक सौ अड़सठ आएगा और यहाँ पर एक सौ अड़तालीस दिया हुआ है, यानी कि यहाँ पर ये क्वेश्चन भी गलत दिया हुआ है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उन्नीस, समीकरण तेरह एक्स माइनस तीस प्लस एक्स स्क्वायर बराबर जीरो को हल कीजिए। ये क्वेश्चन देख लीजिए 2017 में पूछा गया है, यानी कि 2018 के जो पूछे गए क्वेश्चन थे वो समाप्त हो चुके हैं। अब 2017 के क्वेश्चन देख लीजिए। तो यहाँ पर देखिए 2017 में ये क्वेश्चन पूछा गया है और इसको सबसे पहले हम क्या करेंगे, देखिए जो है x की घटती घातों के रूप में लिख लेंगे। तो यहाँ पर देखिए x square हो गया, फिर थ्री तेरह एक्स हो गया और फिर माइनस का तीस हो गया। अब क्या करेंगे, तीस के गुणनखंड कर लेंगे। तो देखिए तीस के गुणनखंड हो जाएंगे, पंद्रह दुन्ना तीस होता है। तो इस प्रकार से देखिए पंद्रह और दो इसके गुणनखंड हो जाएंगे। अब यहाँ पर इसी तरीके से इसको तोड़ लेंगे, यानी कि पंद्रह माइनस दो कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए पंद्रह माइनस दो एक्स कर लिया गया है। और अब जो है यहाँ से देखिए दो दो के जोड़े बना लेंगे। इसमें से देखिए x कॉमन लेंगे तो x प्लस पंद्रह हो जाएगा और यहाँ से देखिए माइनस का टू कॉमन लेंगे तो यहाँ भी x प्लस पंद्रह हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए x प्लस पंद्रह कॉमन ले लेंगे तो यहाँ से बचेगा x माइनस टू। तो इस प्रकार से देखिए अब अलग अलग एक बार इसके बराबर जीरो ले लेंगे और एक बार इसके बराबर जीरो ले लेंगे। तो यहाँ पर देखिए x बराबर माइनस का पंद्रह और x बराबर दो आ जाएगा, यानी कि ये दो मान इसके आ जाएंगे। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बीस, Four x square plus five x plus one का गुणनखंड कीजिए। Four x square plus five x plus one का गुणनखंड कीजिए। ये क्वेश्चन भी देख लीजिए, 2017 में पूछा गया है। तो यहाँ पर देखिए क्या करेंगे, यहाँ पर सबसे पहले वन का फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए फोर हो जाएगा और फोर में वन प्लस करेंगे तो फाइव हो जाएगा, यानी कि इसी तरीके से इसको तोड़ लेंगे। तो यहाँ पर देखिए फोर एक्स प्लस एक्स कर लेंगे और फिर इन दोनों में से देखिए फोर जो है एक्स कॉमन ले लेंगे तो यहाँ से एक्स प्लस वन हो जाएगा और यहाँ पर देखिए एक्स यानी कि एक्स प्लस वन में से जो है वन कॉमन ले लेंगे, यानी कोई भी संख्या कॉमन नहीं है तो वन कॉमन लेंगे तो यहाँ से एक्स प्लस वन बच जाएगा। अब एक ब्रैकेट में आ जाएगा एक्स प्लस वन और एक में आ जाएगा फोर एक्स प्लस वन। तो इस प्रकार से इसके भी गुणनखंड हो जाएंगे। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इक्कीस, टेन पैंतालीस degree minus cot thirty degree plus two cos thirty degree minus sine ninety degree का मान ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर देखिए ये क्वेश्चन भी 2017 में पूछा गया है। तो यहाँ पर देखिए टेन पैंतालीस का मान वन होता है और कॉट थर्टी डिग्री का मान अंडर रूट थ्री होता है और फिर कॉस थर्टी डिग्री का मान क्या होता है, तो देखिए कॉस थर्टी डिग्री का मान हो जाएगा under root three by two और उसके बाद फिर देखिए साइन नाइन्टी का मान होता है वन। तो यहाँ पर देखिए ये मान रख लेंगे और उसके बाद फिर इसको जो है सरल कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए दो से दो कैंसिल हो जाएगा और फिर यहाँ पर देखिए वन से वन कैंसिल हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर देखिए एक वन जो है माइनस का है और एक प्लस का है। फिर यहाँ पर देखिए एक जो है माइनस का बचेगा अंडर रूट थ्री और एक प्लस का अंडर रूट थ्री बचेगा, तो ये भी आपस में कैंसिल हो जाएंगे, तो यहाँ पर आ जाएगा जीरो। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बाईस। देखिए समीकरण फाइव एक्स बराबर वाई बराबर टू एक्स प्लस वाई बराबर सेवन को हल करके वाई का मान ज्ञात करो। ये क्वेश्चन भी देख लीजिए 2017 में पूछा गया है। तो यहाँ पर देखिए क्या करेंगे, फाइव एक्स को इधर ही रखेंगे और वाई को इधर पक्षांतर कर लेंगे तो क्या हो जाएगा फाइव एक्स माइनस का वाई हो जाएगा और बराबर हो जाएगा जीरो। इसको मान लेंगे समीकरण एक और फिर यहाँ पर देखिए टू एक्स प्लस वाई बराबर सात दिया हुआ, इसको मान लेंगे समीकरण दो और फिर इन दोनों समीकरणों को प्रतिस्थापन विधि या विलोपन विधि से हल करके एक्स वाई के मान आसानी से निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए विलोपन विधि लगाई गई है। तो यहाँ पर देखिए क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे जोड़ने पर। देखिए जोड़ने पर जब लिखेंगे तो यहाँ पर चिन्ह विपरीत है तो y वाला पद कट जाएगा, तो यहाँ पर सात एक्स बराबर सात आ जाएगा और फिर x बराबर वन आ जाएगा। अब जो है क्या करेंगे कि समीकरण दो में x की वैल्यू रख देंगे। तो यहाँ पर देखिए समीकरण दो में x की वैल्यू रखेंगे तो दो हो जाएगा, दो प्लस y बराबर सात और फिर जो है दो को पक्षांतर कर लेंगे तो यहाँ पर देखिए सात माइनस दो हो जाएगा और फिर यहाँ पर पाँच आ जाएगा। तो इस प्रकार से y की वैल्यू पाँच आ जाएगी। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सत्रह सेंटीमीटर लंबे और सात सेंटीमीटर चौड़े आयत के चौड़ाई के परितः घुमाने पर बने बेलन का आयतन ज्ञात कीजिए। एक सत्रह सेंटीमीटर लंबे और सात सेंटीमीटर चौड़े आयत के चौड़ाई के परितः घुमाने पर बने बेलन का आयतन ज्ञात कीजिए। यहाँ पर देखिए चौड़ाई के परितः घुमाया जा रहा है, तो अभी आप लोगों को हम पहले भी बता चुके हैं, जब चौड़ाई के परितः घुमाया जाए तो आपको त्रिज्या जो है चौड़ाई लेना है। तो यहाँ पर देखिए चौड़ाई कितनी दी गई है, सात सेंटीमीटर दी गई है। और जब लंबाई के परितः घुमाया जाए तब आपको त्रिज्या जो लंबाई दी हुई होती है वो लेना है। तो यहाँ पर देखिए चौड़ाई के परितः घुमाया जा रहा है, तो यहाँ पर जो चौड़ाई है वही त्रिज्या हो जाएगी। तो यहाँ पर त्रिज्या की जगह पर सात रख देंगे और जो ऊंचाई है ऊंचाई की जगह पर सत्रह रख देंगे और इसको सॉल्व कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए दो हज़ार छः सौ अट्ठारह घन इकाई इसका जो है आयतन आ जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौबीस। एक वृत्त का क्षेत्रफल एक सौ चौवन वर्ग सेंटीमीटर है, वृत्त की त्रिज्या ज्ञात कीजिए। एक वृत्त का क्षेत्रफल एक सौ चौवन वर्ग सेंटीमीटर है, वृत्त की त्रिज्या ज्ञात कीजिए। ये क्वेश्चन भी देख लीजिए दो हज़ार सत्रह में पूछा गया है। तो देखिए वृत्त के क्षेत्रफल का फार्मूला होता है पाई आर स्क्वायर, और यहाँ पर देखिए जो है वृत्त का क्षेत्रफल एक सौ चौवन दिया हुआ है और पाई की वैल्यू रख देंगे बाईस बटे सात और आर स्क्वायर की जगह पर आर स्क्वायर ही रहने देंगे क्योंकि वृत्त की त्रिज्या हमें निकालना है। फिर यहाँ पर देखिए आर स्क्वायर को इधर ही रहने देंगे और बाईस बटे सात को दूसरी तरफ भेज देंगे। तो बाईस बटे सात को जब उधर भेजेंगे तो सात बटे बाईस हो जाएगा। और फिर यहाँ पर देखिए इसको सरल कर लेंगे तो यहाँ पर देखिए 22 से अगर एक सौ चौवन को भाग देंगे तो यहाँ पर सात आ जाएगा, यानी कि सात गुणे सात आएगा तो सात सत्ता उनचास हो जाएगा। और फिर देखिए जब आर स्क्वायर का जो है स्क्वायर हटाएंगे तो क्या हो जाएगा, अंडर रूट उनचास हो जाएगा। और अंडर रूट उनचास का जब वर्गमूल निकालेंगे तो इसका वर्गमूल क्या हो जाएगा, सात हो जाएगा। तो इस प्रकार से जो आर का मान है वो कितना आ जाएगा, सात सेंटीमीटर आ जाएगा, यानी कि वृत्त की त्रिज्या कितनी हो जाएगी, सात सेंटीमीटर। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पच्चीस, संख्याओं एक जीरो पाँच जीरो सात जीरो आठ नौ का बहुलक ज्ञात करो। ये क्वेश्चन भी देख लीजिए दो हज़ार सोलह में पूछा गया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पर देखिए इसमें जो है क्या है, सबसे अधिक बार जीरो आया है, यानी कि जो पद सबसे अधिक बार आया हो वही बहुलक होता है। तो यहाँ पर देखिए जीरो सबसे अधिक बार आया है तो इसका बहुलक क्या हो जाएगा, जीरो ही हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छब्बीस। देखिए रूट के अंदर दिया हुआ 125 गुणे तीन सौ तैंतालीस और कर्णिक घात तीन दिया हुआ है का मान ज्ञात करो, यानी कि इसका हमको क्या करना है, घनमूल निकालना है। तो देखिए 125 गुणे तीन सौ तैंतालीस दिया हुआ है, तो देखिए जो है 125 का घनमूल पाँच होता है और 343 का घनमूल सात होता है। तो यहाँ पर देखिए पाँच गुणे सात हो जाएगा, यानी कि पाँच सते पैंतीस इसका आंसर आ जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है नौ बटे उनचास और गुणे में है A square minus four B square के गुणनखंड कीजिए। ये क्वेश्चन भी देख लीजिए 2016 में पूछा गया है। तो यहाँ पर देखिए क्या करेंगे, नौ बटे उनचास A square minus four B square है। तो यहाँ पर देखिए इसको लिखा जा सकता है इस रूप में, यानी कि तीन बटे सात ए का होल स्क्वायर और फोर बी स्क्वायर को टू बी का होल स्क्वायर लिखा जा सकता है। फिर यहाँ पर देखिए A square minus B square का फार्मूला बन रहा है और A square minus B square का फार्मूला खोलेंगे तो एक ब्रैकेट में हो जाएगा ए प्लस बी और एक ब्रैकेट में हो जाएगा ए माइनस बी। तो वही यहाँ पर कर लिया गया है। देखिए ए इसको मान लेंगे और बी इसको मान लेंगे तो एक ब्रैकेट में हो जाएगा ए प्लस बी और एक ब्रैकेट में हो जाएगा ए माइनस बी। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28। एक लंब वृत्तीय बेलन के आधार की त्रिज्या 5 सेंटीमीटर तथा ऊंचाई 14 सेंटीमीटर है, बेलन का वक्र पृष्ठ ज्ञात करो। एक लंब वृत्तीय बेलन के आधार की त्रिज्या 5 सेंटीमीटर तथा ऊंचाई 14 सेंटीमीटर है, बेलन का वक्र पृष्ठ ज्ञात करो। तो यहाँ पर देखिए ये क्वेश्चन भी 2016 में पूछा गया है। तो देखिए यहाँ पर त्रिज्या दी हुई है 5 सेंटीमीटर और ऊंचाई दी हुई है 14 सेंटीमीटर और बेलन के वक्र पृष्ठ का फार्मूला जो है मान ज्ञात करना। तो यहाँ पर देखिए बेलन के वक्र पृष्ठ का फार्मूला होता है टू पाई आर एच। तो ये फार्मूला लगा देंगे और हल कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए टू यहाँ पर हो जाएगा और फिर पाई का मान बाईस बटे सात रख देंगे और फिर त्रिज्या देखिए पाँच है और ऊंचाई चौदह है। तो इस तरीके से मान रख करके और फिर इसको सॉल्व कर लेंगे। यहाँ पर देखिए सात दूनी चौदह हो जाएगा और फिर देखिए पाँच दुन्ना दस हो जाएगा और बाईस दुन्ना चौवालीस हो जाएगा, यानी कि चौवालीस गुणे दस कर लेंगे और चौवालीस गुणे दस करेंगे तो चार सौ चालीस वर्ग सेंटीमीटर आ जाएगा। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उनतीस। वृत्त का व्यास चौदह सेंटीमीटर है तो वृत्त की परिधि ज्ञात कीजिए। वृत्त का व्यास चौदह सेंटीमीटर है तो वृत्त की परिधि ज्ञात कीजिए। ये क्वेश्चन भी देख लीजिए 2016 में पूछा गया है। तो देखिए वृत्त की त्रिज्या 7 सेंटीमीटर होगी, क्योंकि यहाँ पर देखिए वृत्त का व्यास 14 सेंटीमीटर दिया हुआ है तो जो व्यास होता है वो त्रिज्या का दो गुना होता है, तो जो त्रिज्या होगी वो क्या होगी, व्यास की आधी होगी। तो यहाँ पर देखिए त्रिज्या सात सेंटीमीटर हो जाएगी और वृत्त की परिधि ज्ञात करना है तो वृत्त की परिधि का फार्मूला लगा देंगे। तो वृत्त की परिधि का फार्मूला होता है टू पाई आर. तो यहाँ पर टू इंटू पाई, पाई का मान बाईस बटे सात रख देंगे और फिर यहाँ पर गुणे त्रिज्या रख देंगे यानी कि सात। अब सात से सात कैंसिल हो जाएगा और फिर बाईस गुणे दो यानी कि इसका जो है गुणा कर लेंगे तो बाईस दुन्ना चौवालीस हो जाएगा। और देखिए यहाँ पर परिधि को सेंटीमीटर में ही लिखते हैं, यानी कि अगर जो है वृत्त का क्षेत्रफल होता तो वर्ग सेंटीमीटर में लिखते, लेकिन परिधि को सेंटीमीटर में ही लिखेंगे। तो यहाँ पर चौवालीस सेंटीमीटर इसका आंसर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीस, एक समचतुर्भुज के क्षेत्रफल का सूत्र लिखो। एक समचतुर्भुज के क्षेत्रफल का सूत्र लिखो। तो देखिए समचतुर्भुज के क्षेत्रफल का फार्मूला क्या हो जाएगा, एक बटे दो D one into D two. तो यहाँ पर देखिए डी वन और डी टू क्या है, तो ये है विकर्णों का गुणनफल। तो देखिए समचतुर्भुज के क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है, एक बटे दो और विकर्णों का गुणनफल। तो ये देखिए डी वन और डी टू जो हैं वो क्या है, समचतुर्भुज के विकर्ण हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इकतीस, समलंब की समांतर भुजाएं 15 मीटर और 8 मीटर हैं, उनके बीच की दूरी 12 मीटर है, समलंब का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। ये क्वेश्चन भी देख लीजिए 2016 में पूछा गया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पर देखिए समलंब का क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है, वो फार्मूला लगा देंगे और उसकी सहायता से समलंब का क्षेत्रफल ज्ञात कर लेंगे। तो देखिए समलंब के क्षेत्रफल का फार्मूला होता है एक बटे दो समांतर भुजाओं का योग गुणे उनके बीच की दूरी। तो यहाँ पर देखिए समांतर भुजाओं का योग ज्ञात कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए बी वन हो जाएगा पंद्रह और बी टू जो है वो हो जाएगा आठ। पंद्रह आठ जोड़ लेंगे तो पंद्रह आठ हो जाएगा तेईस और गुणे कर लेंगे बारह, यानी कि तेईस और बारह का गुणा करके दो से भाग कर लेंगे तो जो समलंब का क्षेत्रफल है वो निकल आएगा। तो आगे क्वेश्चन को देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए बी वन बराबर पंद्रह हो जाएगा और बी टू बराबर आठ हो जाएगा, एच बराबर बारह। तो वही काम यहाँ पर किया गया है, पंद्रह में आठ जोड़ देंगे और फिर बारह से गुणा कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए दो छक्का बारह हो जाएगा और फिर देखिए जो है यहाँ पर पंद्रह में आठ जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, तेईस हो जाएगा और तेईस का छः से गुणा करेंगे तो एक सौ अड़तीस हो जाएगा। तो इस प्रकार से एक सौ अड़तीस वर्ग मीटर इसका आंसर आ जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, दी गई संख्याओं का बहुलक ज्ञात कीजिए। दी गई संख्याओं का बहुलक ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर देखिए तीन एक नौ छः तीन एक आठ छः ये दिया हुआ है, यानी कि ये पद दिए हुए हैं, इनका जो है बहुलक ज्ञात करना है। तो यहाँ पर देखिए तीन भी दो बार दिया हुआ है और एक भी दो बार दिया हुआ है और यहाँ पर देखिए नौ सिर्फ एक बार दिया हुआ है और आठ एक बार दिया हुआ है और छः भी जो है दो बार दिया हुआ है। तो यहाँ पर देखिए बहुलक जो है यही तीनों पद हो जाएंगे, यानी कि एक तीन और छः, यानी कि दो दो बार ये तीनों संख्याएं आई हैं और इससे अधिक बार कोई संख्या नहीं आई है। तो इनका बहुलक एक तीन और छः हो जाएगा। या तो इसका बहुलक कुछ नहीं होगा या तो फिर यही तीन संख्याएं लिखी जा सकती हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, दी गई संख्याओं की माध्यिका ज्ञात करें। दी गई संख्याओं की माध्यिका ज्ञात करें। तो यहाँ पर देखिए ये पद दिए हुए हैं छः एक आठ छः जीरो सात पाँच पाँच तीन जीरो चार दो नौ। तो देखिए सबसे पहले देखिए माध्यिका निकालने के लिए क्या करते हैं कि पदों को आरोही या अवरोही क्रम में व्यवस्थित कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए आरोही क्रम में पदों को व्यवस्थित किया गया है और फिर पदों को गिन लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए पदों को गिनने पर तेरह संख्या आ रही, जो कि एक विषम संख्या है। देखिए जो है माध्यिका निकालने के लिए ये ज़रूरी होता है कि पदों का, पदों की जो संख्या होती है वो सम है कि विषम है, क्योंकि जो है सम और विषम के लिए माध्यिका का फार्मूला अलग अलग होता है। तो यहाँ पर देखिए जो है पदों की संख्या तेरह आ रही, जो कि एक विषम संख्या है, तो यहाँ पर विषम संख्या वाला फार्मूला लगा देंगे। देखिए विषम संख्या का फार्मूला क्या होता है, n plus one by two पद का मान। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर n by n plus one by two पद का मान क्या होगा, तो यहाँ पर देखिए n की जगह पर तेरह रख देंगे और फिर प्लस वन बटे दो कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए तेरह में एक जोड़ेंगे चौदह हो जाएगा और चौदह का दो से भाग करेंगे तो सात आ जाएगा, यानी कि सातवां पद का जो मान होगा वही माध्यिका होगा। तो देखिए ऊपर से हम क्या करेंगे, सात पद गिन लेंगे। तो यहाँ पर देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो देखिए सातवां पद पाँच आ रहा है, इसका मतलब इसकी माध्यिका क्या हो जाएगी, पाँच हो जाएगी। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, दी गई संख्याओं की माध्यिका ज्ञात कीजिए। दी गई संख्याओं की माध्यिका ज्ञात कीजिए। यहाँ पर भी देखिए माध्यिका ही ज्ञात करना है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम क्या करेंगे कि पदों को आरोही क्रम में व्यवस्थित कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए ये आरोही क्रम में पद व्यवस्थित हैं। अब कुल पद गिन लेंगे। तो देखिए कुल पद 11 आ रहे हैं, ये भी एक विषम संख्या है, तो विषम संख्या वाला ही फार्मूला यहाँ पर भी लगा लेंगे। तो देखिए n plus one by two में पद का मान यहाँ पर रखेंगे। तो देखिए n का मान 11 है और 11 में एक जोड़ेंगे तो हो जाएगा 12 और 12 का दो से भाग कर लेंगे तो यहाँ पर छठवां पद आ जाएगा। अब ऊपर देखते हैं छठवां पद कौन सा है। तो देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, यानी कि छठवां पद छः ही है। तो यहाँ पर माध्यिका इसकी क्या आ जाएगी, छः आ जाएगी। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कर्णीगत राशियाँ लिखिए। कर्णीगत राशियाँ लिखिए। तो देखिए निम्नलिखित राशियाँ कर्णीगत राशियाँ, यानी कि रूट के अंदर अगर कोई भी संख्या लिखी है जिसका वर्गमूल ना निकले, यानी कि वर्गमूल या घनमूल उसका ना जो है निकल पा रहा हो और करणी के अंदर संख्या लिखी हुई हो, तो वो क्या होगी, वो कर्णीगत राशि होगी। जैसे यहाँ पर देखिए टू अंडर रूट टू दिया हुआ है, अंडर रूट टू दिया हुआ, अंडर रूट फाइव और अंडर रूट सिक्स। अगर यहाँ पर अंडर रूट फोर दिया होता तो ये कर्णीगत राशि नहीं होती, क्योंकि इसका वर्गमूल निकल आएगा दो हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये सारी कर्णीगत राशियाँ हो जाएंगी। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छत्तीस, करणी का घातांक बताइए। करणी का घातांक बताइए। तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा किसी राशि का जितना करणी मूल हो तो वही घातांक है। किसी राशि का जितना करणी मूल हो तो वही घातांक है, यानी कि किसी भी राशि का जो मूल निकालना हो, यानी कि जैसे वर्गमूल, घनमूल और जो है चतुर्मूल, इस तरीके से जो भी मूल निकालना हो वही उसकी क्या हो जाती है, घात हो जाती है। जैसे यहाँ पर देखिए अंडर रूट टू, इसमें जो है घातांक क्या है, दो है। यहाँ पर देखिए एक लिखा गया है, एक नहीं होगा, यहाँ पर दो होगा, क्योंकि रूट अगर इस तरीके से लगा है तो हमेशा जो है करणी की घात यहाँ पर दो माना जाता है और दो के आगे अगर कोई संख्या होती है तो लिखना जरूरी होता है और जो है करणी की घात दो लिखा नहीं जाता है, उसको ऑलरेडी दो मान लिया जाता है। तो यहाँ पर देखिए करणी की घात दो होगा, यहाँ पर जो ये एक लिखा हुआ है ये गलत है, यहाँ पर करणी की घात दो होगा और यहाँ पर भी देखिए करणी की घात दो होगा तो इसमें भी घातांक दो हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, घनमूल निकालने की कितनी विधियां हैं। घनमूल निकालने की कितनी विधियां हैं? तो देखिए इसका उत्तर हो जाएगा, कोई भी संख्या जो पूर्ण घन है उसका घनमूल निकालने की दो विधियां हैं। कोई भी संख्या अगर पूर्ण घन है तो उसका घनमूल निकालने की कितनी विधियां हैं, दो विधियां हैं। पहली विधि देखिए गुणनखंड विधि और दूसरी है लघु विधि। तो देखिए प्रश्न नंबर अड़तीस है, बेलन किसे कहते हैं? तो देखिए इसका उत्तर हो जाएगा, एक आयत को उसकी एक भुजा के परितः चारों तरफ घुमाने पर प्राप्त त्रिविमीय आकृति बेलन होता है। यहाँ पर देखिए आकृति बनी हुई है, यहाँ पर देखिए यहाँ पर पाई बराबर बेलन की त्रिज्या लिखा हुआ है, तो देखिए पाई नहीं, यहाँ पर आर होगा, तो देखिए आर बराबर बेलन की त्रिज्या हो जाएगी। यहाँ पर देखिए जो ये है ये क्या होगी, त्रिज्या होगी, यानी कि यहाँ पर जो ये है ये क्या होगी, बेलन की त्रिज्या यानी कि आर होगी। और यहाँ पर देखिए एच बराबर हो जाएगा बेलन की ऊंचाई या लंबाई, तो जो ये है ये क्या हो जाएगी, ये बेलन की ऊंचाई यानी कि एच हो जाएगी। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, शंकु किसे कहते हैं? शंकु किसे कहते हैं? तो देखिए एक समकोण त्रिभुज को इसके ऊंचाई के परितः घुमाने से बनी त्रिविमीय आकृति शंकु होती है। एक समकोण त्रिभुज को उसके ऊंचाई के परितः घुमाने से बनी त्रिविमीय आकृति शंकु होती है। यहाँ पर देखिए शंकु का चित्र बना हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। इस आकृति को क्या कहते हैं, शंकु कहते हैं। यहाँ पर देखिए एल जो है वो क्या होगा, तिर्यक ऊंचाई होगा, यानी जो ये है ये तिर्यक ऊंचाई है, इसको एल से प्रदर्शित करते हैं। और फिर देखिए एच जो है वो ऊंचाई है, यानी कि जो ये है इसको एच से प्रदर्शित करते हैं और ये शंकु की ऊंचाई होती है। और जो ये है ये जो है शंकु की त्रिज्या है, इसको आर से प्रदर्शित करते हैं। और यहाँ पर देखिए एल बराबर होता है under root R square plus H square, यानी कि जो तिर्यक ऊंचाई होती है, तिर्यक ऊंचाई अगर हमें निकालना है तो क्या करना पड़ेगा, अंडर रूट के अंदर हो जाएगा R square plus H square. और शंकु का आयतन क्या होता है, तो देखिए शंकु का आयतन होता है एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच. तो इस प्रकार से इस फार्मूले की सहायता से शंकु का आयतन भी निकाला जा सकता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रश्न नंबर चालीस, यदि चौबीस सेंटीमीटर ऊंचाई वाले एक लंब वृत्तीय शंकु का आयतन एक हज़ार दो सौ बत्तीस सेंटीमीटर है। देखिए यदि 24 सेंटीमीटर ऊंचाई वाले एक लंब वृत्तीय शंकु का आयतन 1232 वर्ग सेंटीमीटर है तो त्रिज्या कितनी होगी। तो यहाँ पर देखिए शंकु का आयतन दिया हुआ है और देखिए शंकु की ऊंचाई दी हुई है और हमको क्या करना है कि शंकु की त्रिज्या निकालनी है। तो देखिए शंकु के आयतन का फार्मूला होता है एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच, तो यही फार्मूला लगा देंगे। तो यहाँ पर देखिए आयतन की जगह पर हो जाएगा एक हज़ार दो सौ बत्तीस और फिर देखिए पाई की जगह पर बाईस बटे सात रख देंगे और फिर यहाँ पर देखिए आर स्क्वायर को आर स्क्वायर ही रहने देंगे क्योंकि आर निकालना है हमको। और फिर देखिए ऊंचाई चौबीस है तो यहाँ पर एच की जगह पर चौबीस रख देंगे। तो देखिए आर स्क्वायर को एक तरफ कर लेंगे और उसके बाद फिर जो संख्याएं हैं उनको एक तरफ कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए जो बाईस बटे सात है वो इधर जाएगा तो जो है सात बटे बाईस हो जाएगा और चौबीस यहाँ पर गुणे में है तो ये भी जो है चौबीस भी बटे में चला जाएगा। और उसके बाद फिर इसको सरल कर लेंगे तो यहाँ पर देखिए उनचास आ जाएगा। और जब आर का स्क्वायर हटाएंगे तो देखिए इधर रूट लग जाएगा और रूट के अंदर जब उनचास होगा तो यहाँ पर देखिए उनचास का वर्गमूल क्या हो जाएगा, सात हो जाएगा। तो इस प्रकार से इसकी त्रिज्या सात सेंटीमीटर आ जाएगी। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इकतालीस। एक शंक्वाकार टंकी की ऊंचाई 40 सेंटीमीटर और उसके आधार का व्यास चौंसठ सेंटीमीटर है तो तिर्यक ऊंचाई बताइए। एक शंक्वाकार टंकी की ऊंचाई 60 सेंटीमीटर और उसके आधार का व्यास चौंसठ सेंटीमीटर है तो तिर्यक ऊंचाई बताइए। तो यहाँ पर देखिए एच बराबर 60 सेंटीमीटर दिया हुआ है और आधार का व्यास चौंसठ सेंटीमीटर दिया हुआ तो त्रिज्या यहाँ से निकाल लेंगे। त्रिज्या जो है वो व्यास की आधी होती है तो यहाँ पर बत्तीस सेंटीमीटर हो जाएगी। और फिर तिर्यक ऊंचाई का फार्मूला लगा देंगे। तो देखिए तिर्यक ऊंचाई का फार्मूला होता है एल बराबर under root H square plus R square. तो यहाँ पर देखिए जो है साठ का स्क्वायर कर देंगे और फिर यहाँ पर देखिए त्रिज्या जो है वो कितनी है, बत्तीस है, तो यहाँ पर बत्तीस का स्क्वायर कर देंगे। यहाँ पर देखिए तेईस का स्क्वायर लिखा है, तेईस का नहीं, यहाँ पर बत्तीस का स्क्वायर होना चाहिए। और फिर देखिए यहाँ पर जो है छः छः छत्तीस यानी छत्तीस सौ हो जाएगा और फिर तेईस का स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पर देखिए कितना हो जाएगा, एक हज़ार चौबीस हो जाएगा। और फिर दोनों को जोड़ लेंगे तो यहाँ पर देखिए चार हज़ार छः सौ चौबीस हो जाएगा और इसका वर्गमूल निकालेंगे तो अड़सठ सेंटीमीटर हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बयालीस। एक लंबवृत्तीय शंकु के आधार का व्यास चार सेंटीमीटर तथा उसकी ऊंचाई तेईस सेंटीमीटर है, शंकु की तिर्यक ऊंचाई कितनी होगी। एक लंबवृत्तीय शंकु के आधार का व्यास चार सेंटीमीटर तथा उसकी ऊंचाई तेईस सेंटीमीटर है, शंकु की तिर्यक ऊंचाई कितनी होगी। तो यहाँ पर देखिए शंकु का व्यास चार सेंटीमीटर दिया हुआ है तो सबसे पहले हम शंकु की त्रिज्या निकाल लेंगे और ऊंचाई दी हुई है और फिर क्या करेंगे, शंकु की तिर्यक ऊंचाई निकाल लेंगे। तो यहाँ पर देखिए त्रिज्या कितनी हो जाएगी, दो सेंटीमीटर हो जाएगी, क्योंकि व्यास देखिए चार सेंटीमीटर दिया हुआ तो जो है त्रिज्या व्यास की आधी होती है, तो यहाँ पर त्रिज्या दो सेंटीमीटर हो जाएगी। और फिर ऊंचाई तेईस सेंटीमीटर दी हुई है। अब क्या करेंगे, शंकु की तिर्यक ऊंचाई का फार्मूला लगा लेंगे, एल बराबर under root R square plus H square. तो यहाँ पर देखिए आर स्क्वायर करेंगे तो चार हो जाएगा और एच स्क्वायर यानी तेईस का स्क्वायर करेंगे तो पाँच सौ उनतीस हो जाएगा। और फिर देखिए पाँच सौ उनतीस में चार जोड़ेंगे तो यहाँ पर देखिए पाँच सौ तैंतीस हो जाएगा और पाँच सौ तैंतीस का वर्गमूल निकालेंगे तो तेईस पॉइंट जीरो आठ सेंटीमीटर हो जाएगा। तो इस प्रकार से शंकु की तिर्यक ऊंचाई भी निकल आएगी। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, दी गई संख्याओं का औसत ज्ञात कीजिए। दी गई संख्याओं का औसत ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर देखिए ये संख्याएं दी हुई हैं सात चार तीन चार सात पाँच, इनका औसत ज्ञात करना है। तो यहाँ पर देखिए कुल पद कितने हैं, छः है। देखिए यहाँ पर कुल पद निकालना जरूरी है क्योंकि देखिए जो औसत का फार्मूला होता है वो कुल जो संख्याएं होती हैं उन संख्याओं का योग किया जाता है और बटे उनकी संख्या होती है। तो यहाँ पर देखिए औसत का फार्मूला हो जाएगा संख्याओं का योग बटे उनकी संख्या। तो यहाँ पर देखिए संख्याओं का योग उनतीस हो जाएगा और उनकी संख्या कितनी है, छः है, तो उनतीस को छः से भाग कर देंगे तो हमारा औसत निकल आएगा। तो यहाँ पर देखिए चार पॉइंट आठ तीन औसत आ जाएगा। तो इस प्रकार से ये सवाल भी लग जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चवालीस, दो समान आयतन वाले बेलनों के व्यास तीन अनुपात दो के अनुपात में है, उनकी ऊंचाइयों में अनुपात कितना होगा। दो समान आयतन वाले बेलनों के व्यास तीन अनुपात दो के अनुपात में हैं, उनकी ऊंचाइयों में अनुपात कितना होगा। तो देखिए यहाँ पर बेलन के आयतन का फार्मूला दिया हुआ है पाई आर स्क्वायर एच. तो यहाँ पर देखिए एच ऊंचाई है और त्रिज्या आर है और पाई का मान बाईस बटे सात रख देंगे। देखिए बेलन की ऊंचाइयों में अनुपात ज्ञात करना है। देखिए दिया हुआ है कि दो समान आयतन वाले बेलनों के व्यास तीन अनुपात दो के अनुपात में हैं तो उनकी ऊंचाइयों में अनुपात कितना होगा। तो यहाँ पर देखिए ऊंचाइयों में अनुपात निकालना है। तो यहाँ पर देखिए बेलन के आयतन का फार्मूला लगा देंगे। तो देखिए बेलन के आयतन का फार्मूला क्या होगा, देखिए पाई आर स्क्वायर और देखिए आर यहाँ पर कितना हो जाएगा। तो देखिए व्यास का अनुपात दिया हुआ है, तो व्यास का अनुपात देखिए क्या दिया हुआ है, तीन अनुपात दो। और यहाँ पर देखिए जो है अगर इसकी त्रिज्या निकालेंगे तो त्रिज्या यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगी, तीन बटे दो और फिर अनुपात दो बटे दो हो जाएगा, यानी कि इसको आधा कर देंगे। और जब इसको इस तरीके से पलटेंगे तो क्या हो जाएगा, तीन बटे दो और गुणे हो जाएगा दो बटे दो। तो इस तरीके से यहाँ पर देखिए दो से दो कैंसिल हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर जो है तीन और दो ही बचेगा। तो इस प्रकार से देखिए तीन बटे दो आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए तीन बटे दो ही लिया गया है। तो यहाँ पर देखिए जब बेलन के आयतन का फार्मूला लगाएंगे तो यहाँ पर देखिए पाई आर स्क्वायर एच बटे पाई आर स्क्वायर इस तरीके से फार्मूला लगाएंगे तो यहाँ पर देखिए पाई से पाई कट जाएगा और आर स्क्वायर की जगह पर देखिए तीन बटे दो का स्क्वायर हो जाएगा और एच वन और एच टू हो जाएगा। देखिए एच वन और एच टू ही निकालना है और बराबर में वन रखेंगे तो यहाँ पर देखिए इसका जब स्क्वायर करेंगे तो देखिए तीन त्रिका नौ हो जाएगा और नीचे देखिए दो का स्क्वायर दो दूना चार हो जाएगा। और फिर देखिए यहाँ पर वन लिखा हुआ, यहाँ पर एच वन होगा और फिर देखिए इस नौ बटे चार को पक्षांतर करेंगे तो देखिए वन के गुणे में जाएगा, यानी कि यहाँ पर जो है इसको पलट देंगे तो यहाँ पर देखिए चार बटे नौ हो जाएगा, यानी कि एच वन और एच टू का अनुपात कितना हो जाएगा, चार अनुपात नौ। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक खोखली बेलनाकार नली जो लोहे की बनी है 20 सेंटीमीटर लंबी है तथा इसके बाहरी और आंतरिक व्यास क्रमशः आंतरिक व्यास क्रमशः 8 सेंटीमीटर और 6 सेंटीमीटर हैं। इस नली के बनाने में प्रयुक्त लोहे का आयतन कितना है? यहाँ पर देखिए पाई का मान बाईस बटे सात दिया हुआ है। अब देखते हैं, देखिए बेलन की त्रिज्या दी हुई है आठ बटे कितना, देखिए बेलन के व्यास दिए हुए हैं, यानी कि आंतरिक और बाहरी व्यास दिए हुए हैं। तो यहाँ पर बेलन की त्रिज्या जो है कितनी हो जाएगी, आठ बटे दो यानी चार सेंटीमीटर। और बेलन की आंतरिक त्रिज्या देखिए ये बाहरी त्रिज्या थी और ये जो है ये आंतरिक त्रिज्या हो जाएगी छः सेंटीमीटर। तो इसको भी क्या करेंगे, छः बटे दो कर देंगे क्योंकि ये व्यास छः दिया हुआ, तो यहाँ पर छः बटे दो यानी कि तीन सेंटीमीटर त्रिज्या हो जाएगी। अब ऊंचाई देखिए बीस सेंटीमीटर दी हुई तो ऊंचाई बीस सेंटीमीटर हो जाएगी। अब प्रयुक्त लोहे का आयतन यहाँ पर निकालना है, तो देखिए प्रयुक्त लोहे का आयतन निकालने के लिए हम क्या करेंगे कि जो बेलन है, बेलन का बाहरी आयतन और उसमें से माइनस कर लेंगे बेलन का आंतरिक आयतन। तो यहाँ पर देखिए जो बेलन का बाहरी आयतन है वो pi R one square into H one और फिर देखिए माइनस कर देंगे पाई are to square और इंटू एच टू। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से इसको सॉल्व कर लेंगे। यहाँ पर पाई इंटू देखिए आर वन दिया हुआ कितना चार, तो यहाँ पर चार का स्क्वायर कर लेंगे और गुणे देखिए बीस हो जाएगा। और फिर देखिए पाई इंटू are to दिया हुआ है देखिए तीन, तो यहाँ पर तीन का स्क्वायर कर लेंगे और गुणे यहाँ पर एच टू देखिए जो ऊंचाई है वो बीस सेंटीमीटर है, तो दोनों जगह बीस ही रहेगा। यहाँ पर भी बीस करेंगे, यहाँ पर देखिए दो लिखा हुआ जो कि गलत है, तो यहाँ पर भी बीस हो जाएगा। अब देखते हैं आगे, यहाँ पर देखिए जो पाई है वो कॉमन ले लेंगे, यानी कि बाईस बटे सात कॉमन ले लेंगे और जो बीस है उसको भी कॉमन ले लेंगे। तो यहाँ पर पाई बटे सात और बीस कॉमन हो जाएगा। तो देखिए एक में बचेगा सोलह और बीच में माइनस है तो माइनस लगाएंगे और उधर बचेगा नौ। तो इस प्रकार से सोलह में से नौ घट जाएगा। तो यहाँ पर देखिए सोलह में से नौ घटाएंगे तो सात आ जाएगा और फिर इन सभी का गुणा कर लेंगे तो चार सौ चालीस वर्ग सेंटीमीटर आ जाएगा।
तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छियालीस, दो बेलनों की आधार की त्रिज्याएं दो अनुपात तीन के अनुपात में है तथा उनकी ऊंचाइयों का अनुपात पाँच अनुपात तीन है, उनके आयतनों का अनुपात कितना होगा। तो यहाँ पर देखिए माना आधार की त्रिज्याएं जैसे यहाँ पर टू अनुपात थ्री दी हुई हैं, तो उसी प्रकार से यहाँ पर मान लेंगे कि माना आधार की त्रिज्याएं टू are, यहाँ पर देखिए ये पाई लिखा हुआ, पाई नहीं ये आर होगा, टू are तथा थ्री आर हैं। इस तरीके से मान लेंगे माना आधार की त्रिज्याएं टू are तथा थ्री आर हैं तथा ऊंचाई फाइव एच तथा थ्री एच है, यानी कि जिस अनुपात में यहाँ पर देखिए अनुपात दिया हुआ उसी हिसाब से इसको मान लेंगे फाइव एच तथा थ्री एच है। तो यहाँ पर देखिए जो है आयतनों का अनुपात ज्ञात करना, तो यहाँ पर आयतन के अनुपात का फार्मूला लगा देंगे। तो देखिए आयतन का जो फार्मूला होता है वो क्या होता है, देखिए पाई आर स्क्वायर एच, तो यही फार्मूला यहाँ पर लगा देंगे। तो देखिए पाई आर स्क्वायर एच करेंगे तो हो जाएगा पाई, और आर की जगह पर क्या हो जाएगा, देखिए टू are और इसका स्क्वायर हो जाएगा और इंटू क्या हो जाएगा फाइव एच। तो इस तरीके से ये फार्मूला लगा देंगे और बटे कर लेंगे देखिए पाई, और फिर नीचे हो जाएगा देखिए जो है थ्री आर, यानी कि यहाँ पर थ्री आर का होल स्क्वायर कर देंगे और इंटू हो जाएगा थ्री एच। तो इस तरीके से कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए जो है पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा और देखिए यहाँ पर एच से एच कैंसिल हो जाएगा और आर से आर कैंसिल हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर बचेगा देखिए दो का स्क्वायर और बटे तीन का स्क्वायर और फिर इंटू बचेगा यहाँ पर देखिए फाइव अपान थ्री, इस तरीके से बचेगा। और यहाँ पर दो दुन्ना चार, चार पंचे बीस, यानी कि ऊपर बीस हो जाएगा और नीचे देखिए तीन त्रिक का नौ और नौ त्रिक सत्ताईस, यानी कि नीचे हो जाएगा सत्ताईस। तो इस प्रकार से बीस अनुपात सत्ताईस इसका आंसर हो जाएगा। यहाँ पर देखिए जो आर यानी कि त्रिज्या का मान है वो इसमें नहीं रखा गया है, जो कि गलत है। यहाँ पर देखिए पाई से पाई काट देंगे तो यहाँ पर सिर्फ ऊंचाई बचेगी, जबकि यहाँ पर त्रिज्या भी आनी चाहिए। और देखिए त्रिज्या दो आर और थ्री आर है, तो देखिए आर आर कैंसिल हो जाएगा तो दो का स्क्वायर चार हो जाएगा और तीन का स्क्वायर नौ आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए आगे चार और नौ दिया हुआ है, लेकिन यहाँ पर देखिए इस फार्मूले में नहीं दिया गया है, इसलिए ये यहाँ पर क्वेश्चन जो है वो गलत लगा हुआ है। तो इसको जिस तरीके से हम बताएं उसी तरीके से आप लोगों को करना है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी बेलन की ऊंचाई एच और त्रिज्या देखिए आर में क्या संबंध है। किसी बेलन की ऊंचाई एच और त्रिज्या आर में क्या संबंध है। देखिए जहाँ जहाँ पर भी त्रिज्या लिखी हुई है वहाँ पर देखिए इसको पाई से प्रदर्शित किया गया है, जबकि इसको आर से लिखा जाता है। तो यहाँ पर देखिए पाई लिखा हुआ है, इसको आप लोग आर कर लेना।
तो देखिए कहा गया है कि किसी बेलन की ऊंचाई h और त्रिज्या में क्या संबंध है। तो देखिए h और त्रिज्या में क्या संबंध है, तो बेलन के आयतन में देखिए दोनों चीज़ें आती हैं, त्रिज्या भी आती है और ऊंचाई भी आती है। तो देखिए बेलन के आयतन का formula pi r square h होता है, यही इसमें संबंध है। तो यहाँ पर देखिए आर त्रिज्या है और एच ऊंचाई है और पाई का मान बाईस बटे सात होता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है एक्स स्क्वायर प्लस नौ एक्स प्लस बीस के गुणनखंड करो। X square plus nine x plus बीस के गुणनखंड करो। तो यहाँ पर देखिए बीस के गुणनखंड करेंगे तो पाँच चौक बीस होता है और देखिए जोड़ करके हमको जोड़ या घटा करके नौ लाना है। तो यहाँ पर देखिए पाँच में चार जोड़ देंगे तो नौ आ जाएगा। तो इसी तरीके से इसको तोड़ लेंगे और फिर यहाँ पर देखिए x यानी कि दो के दो पदों में देखेंगे कॉमन क्या है। तो यहाँ पर देखिए x common मिल रहा है तो यहाँ से x plus five जो है आ जाएगा और फिर यहाँ पर देखिए फोर कॉमन ले लेंगे तो x plus five यहाँ से भी जो है बच जाएगा। अब यहाँ पर देखिए इन दोनों में से x plus five common ले लेंगे तो यहाँ से x plus four बच जाएगा। देखिए इस टाइप के क्वेश्चन बहुत सारे गुणनखंड के कराए गए हैं, आप लोग बहुत ही आसानी से इसको कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है त्रिज्या यानी कि रेडियस जो होती है वो किसे कहते हैं। तो देखिए केंद्र से परिधि तक की जो दूरी होती है उसे त्रिज्या कहा जाता है। एक वृत्त में अनंत त्रिज्याएं होती हैं तथा सभी त्रिज्याएं आपस में समान होती हैं। केंद्र से परिधि तक की जो दूरी होती है उसे क्या कहते हैं, त्रिज्या कहते हैं। यानी कि मान लीजिए ये एक वृत्त है और यहाँ पर ये इसका केंद्र है, तो केंद्र से जो परिधि तक की दूरी ये होती है, ये सब क्या है, ये त्रिज्याएं हैं। और एक वृत्त में देखिए केंद्र से जो है परिधि तक अनेक त्रिज्याएं खींची जा सकती हैं, कह सकते हैं अनंत त्रिज्याएं खींची जा सकती हैं। इस तरीके से सभी क्या हैं, त्रिज्याएं हैं। और देखिए सभी त्रिज्याएं जो होती हैं वो क्या होती हैं, आपस में बराबर होती हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है केंद्र किसे कहते हैं। तो देखिए वृत्त के अंदर केंद्र वह बिंदु होता है जहां से किसी वृत्त की परिधि समान दूरी पर होती है। यानी कि मान लीजिए ये एक वृत्त है, तो देखिए वृत्त का केंद्र वह बिंदु होगा जहां से वृत्त की जो परिधि है वो समान दूरी पर होती है। यानी कि देखिए यहाँ से भी बराबर होनी चाहिए, यहाँ से भी बराबर होनी चाहिए और इस तरीके से इधर ये भी बराबर होनी चाहिए, ये भी बराबर, यानी कि चाहे जितनी जो है त्रिज्याएं यहाँ पर खींची जाएं, ये त्रिज्याएं आपस में बराबर होंगी और इस केंद्र से परिधि की जो दूरी है वो हर जगह पर बराबर होगी। तो इस बिंदु को क्या बोलेंगे, इसको केंद्र बोलेंगे। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है व्यास किसे कहते हैं। व्यास किसे कहते हैं। तो देखिए एक ऐसी रेखा जो केंद्र से होकर गुजरती है तथा दोनों तरफ परिधि से मिलती है व्यास कहलाती है। एक वृत्त के अंदर अनंत व्यास खींची जा सकती है तथा खींचे गए सभी व्यास की लंबाई समान होती है। तो देखिए व्यास क्या होता है। तो देखिए मान लीजिए ये एक वृत्त है, तो यहाँ पर जैसे बीच में इस जगह पर देखिए केंद्र होता है तो ऐसी देखिए वृत्त की ऐसी जीवा जो केंद्र से होकर के गुजरती है उसे व्यास कहते हैं। और एक वृत्त के अंदर अनंत व्यास खींचे जा सकते हैं। इस प्रकार से देखिए, इस प्रकार से ये सभी क्या हैं, व्यास हैं। और प्रत्येक जो व्यास होता है, प्रत्येक व्यास की आपस में जो लंबाई होती है वो समान होती है। तो इस तरीके से ये व्यास हो जाएगा। और अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है जीवा किसे कहते हैं। तो देखिए जीवा ऐसी रेखा है जो दोनों तरफ परिधि से मिलती है परंतु केंद्र से होकर नहीं गुजरती है, जीवा कहलाती है। तो देखिए जीवा ऐसी रेखा है जो दोनों तरफ परिधि से मिलती है। तो देखिए ये मान लीजिए एक वृत्त है, तो जीवा किसे कहेंगे, मान लीजिए यहाँ पर देखिए इस तरीके से कोई रेखा खींचे तो दोनों तरफ देखिए परिधि से मिल रही, इसका मतलब इसको क्या बोलेंगे, जीवा बोलेंगे। और कहा गया है परंतु केंद्र से होकर ना गुजरती हो। तो देखिए अगर केंद्र से होकर के ये जो है गुजरेगी तो इसको क्या बोलेंगे, व्यास बोलेंगे। तो इसीलिए देखिए इसको भी जीवा कह सकते हैं, क्योंकि कहा जाता है कि वृत्त में जो व्यास होता है वो वृत्त की सबसे बड़ी जीवा होती है, तो इसको जीवा कह सकते हैं। लेकिन देखिए जब वो जो है कहीं पर इस तरीके से अलग कहीं होता है तो उसको जीवा बोलते हैं। लेकिन देखिए जब केंद्र से वही जीवा गुजरती है तो उसको जो है वृत्त का व्यास बोलते हैं। तो इस प्रकार से ये जो है जीवा हो जाएगी। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तिरपन। देखिए साइन पचहत्तर डिग्री प्लस साइन पंद्रह डिग्री का मान कितना होगा। साइन पचहत्तर डिग्री प्लस साइन पंद्रह डिग्री का मान कितना होगा। तो यहाँ पर देखिए साइन पचहत्तर डिग्री और साइन पंद्रह डिग्री जो है दिया हुआ। तो यहाँ पर देखिए sine C plus sine D का फार्मूला लगा लेंगे। तो देखिए sine C plus sine D का फार्मूला क्या होता है, two sine C plus D by two और into cos C minus D by two. तो यही फार्मूला यहाँ पर लगा लेंगे। तो देखिए फार्मूला लगाएंगे तो यहाँ पर पचहत्तर डिग्री प्लस पंद्रह डिग्री बटे दो हो जाएगा और यहाँ पर पचहत्तर डिग्री माइनस पंद्रह डिग्री अपान टू हो जाएगा। तो इस प्रकार से देखिए टू साइन यहाँ पर देखिए पचहत्तर में पंद्रह जोड़ेंगे तो नब्बे हो जाएगा और नब्बे का आधा करेंगे तो यहाँ पर देखिए पैंतालीस डिग्री हो जाएगा। और फिर देखिए पचहत्तर से पंद्रह घटाएंगे तो यहाँ पर देखिए हो जाएगा तीस डिग्री, क्योंकि यहाँ पर देखिए पचहत्तर से पंद्रह घटाएंगे तो साठ होगा और साठ का आधा करेंगे तो कास थर्टी डिग्री हो जाएगा। अब इन सभी का मान रख देंगे तो देखते हैं आगे। तो यहाँ पर देखिए अब उन सभी का मान रख दिया गया है और मान रख के फिर देखिए यहाँ पर under root three upon under root two आया, क्योंकि टू से टू कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए under root three upon under root two हो जाएगा। अब हर का परिमेयकरण कर लेंगे। देखिए हर का परिमेयकरण का मतलब है कि जो है हर में परिमेय संख्या आ जाए, यानी कि यहाँ पर देखिए रूट हट जाना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए क्या करेंगे कि ऊपर नीचे अंडर रूट टू से गुणा कर लेंगे। तो इस प्रकार से देखिए ऊपर नीचे अंडर रूट टू से गुणा करेंगे तो ऊपर देखिए अंडर रूट छः हो जाएगा और नीचे रूट टू रूट टू का गुणा होगा तो यहाँ पर देखिए टू हो जाएगा। तो इस प्रकार से अंडर रूट छः अपान टू इसका आंसर आ जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिद्ध कीजिए टेन उनहत्तर डिग्री प्लस टेन देखिए sixty six degree plus one upon one minus tan उनहत्तर degree into tan sixty sixty six degree बराबर जीरो। यहाँ पर देखिए जो ये वन दिया हुआ है, वन यहाँ पर अलग होगा, यानी कि इस फार्मूले में नहीं होगा, क्योंकि tan A plus tan B one minus tan into tan B ये एक फार्मूला बन रहा है। तो यहाँ पर जैसे देखिए इस तरह से प्लस वन लिखा हुआ, तो इसी तरीके से ये अलग होना चाहिए। यहाँ पर ये गलत लिखा हुआ है, इस तरीके से आप लोगों को लिखना है। तो यहाँ पर देखिए tan A plus tan B one minus tan into tan B, ये टेन ए प्लस बी का फार्मूला होता है। तो यहाँ पर देखिए टेन ए प्लस बी का फार्मूला लगाएंगे तो यहाँ पर देखिए टेन उनहत्तर डिग्री प्लस छाछठ डिग्री हो जाएगा और प्लस का वन हो जाएगा, और फिर इन दोनों को जोड़ेंगे तो देखिए कितना हो जाएगा, 135 डिग्री हो जाएगा। और फिर 135 डिग्री का मान देखिए माइनस का वन होगा, तो माइनस का वन प्लस का वन देखिए आपस में कैंसिल हो जाएगा, तो इस प्रकार से जीरो इसका मान हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी चक्रीय चतुर्भुज के आमने सामने के कोणों का योग कितना होता है। किसी चक्रीय चतुर्भुज के आमने सामने के कोणों का योग कितना होता है। तो देखिए चक्रीय चतुर्भुज के आमने सामने के जो कोण होते हैं उनका योग 180 डिग्री होता है। बहुत बार ये क्वेश्चन बताया गया है। तो देखते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छप्पन, one plus tan square A upon one plus sec A बराबर सेक ए सिद्ध कीजिए, यानी कि इसको सिद्ध करना है। तो यहाँ पर देखिए one plus tan square A upon one plus sec A दिया हुआ है और सेक ए सिद्ध करना है। तो यहाँ पर देखिए हम एल एच एस ले लेंगे। तो यहाँ पर देखिए एल एच एस लेंगे तो यहाँ पर देखिए वन प्लस सेक ए और प्लस टेन स्क्वायर ए हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर देखिए एलसीएम ले लिया गया है, यानी कि जो ये वन प्लस सेक ए है ये इधर वन में गुणा करेंगे तो यहाँ पर वन प्लस सेक ए हो जाएगा और प्लस का टेन स्क्वायर ए हो जाएगा और इस पूरे के बटे में वन प्लस सेक ए हो जाएगा। और फिर देखिए sec square A plus sec A upon one plus sec A हो जाएगा, क्योंकि देखिए one plus tan square A बराबर सेक स्क्वायर ए होता है और यहाँ पर देखिए सेक ए अलग से है तो यहाँ पर sec square A plus sec A upon one plus sec A हो जाएगा। और फिर देखिए यहाँ पर जो है one plus sec A into sec A कर देंगे, यानी कि यहाँ पर देखिए सेक ए जो है वो कॉमन ले लिया गया है, तो यहाँ पर देखिए सेक ए कॉमन लेंगे तो यहाँ से सेक ए बच जाएगा और यहाँ से वन हो जाएगा, तो इस प्रकार से one plus sec A into sec A हो जाएगा और बटे में वन प्लस सेक ए है। और फिर देखिए सेक ए से sec A sorry one plus sec A से one plus sec A cancel हो जाएगा, तो यहाँ पर देखिए सेक ए बच जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर देखिए दायां पक्ष आ जाएगा, यानी कि ये सवाल जो है वो सिद्ध हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्तावन, अंडर रूट थ्री अपान टू हो तो साइन टू ए का मान ज्ञात कीजिए। अंडर रूट थ्री अपान यानी कि कास ए बराबर अंडर रूट थ्री अपान टू हो तो साइन टू ए का मान ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर देखिए कास ए बराबर under root three by two दिया हुआ है, तो देखिए कास थर्टी डिग्री का मान under root three by two होता है, तो यहाँ पर कास थर्टी डिग्री बराबर कास ए रख देंगे और फिर यहाँ से देखिए जो है ए का मान निकाल लेंगे, यानी कि कास से कास कैंसिल हो जाएगा तो ए बराबर थर्टी डिग्री आ जाएगा। और फिर यहाँ पर देखिए साइन टू ए दिया हुआ है, तो साइन टू ए में क्या करेंगे, ए का मान रख लेंगे, तो यहाँ पर sine two into thirty degree हो जाएगा, तो इस प्रकार से साइन सिक्सटी डिग्री हो जाएगा, यानी कि तीस का दो से गुणा करेंगे तो साइन सिक्सटी डिग्री हो जाएगा और साइन सिक्सटी डिग्री का मान होता है under root three by two. तो इस प्रकार से जो है साइन टू ए का मान कितना हो जाएगा, under root three by two. तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है two x square plus seven x plus five के गुणनखंड ज्ञात कीजिए। Two x square plus seven x plus five के गुणनखंड ज्ञात कीजिए। तो देखिए two x square plus seven x plus five के गुणनखंड ज्ञात करने के लिए ऐसी दो संख्याएं ए तथा बी ज्ञात करना है कि ए प्लस बी बराबर सेवन, यानी कि ए प्लस बी ऐसे ज्ञात करना है कि यहाँ पर ए प्लस बी सेवन हो जाए और ए इंटू बी बराबर टू इंटू फाइव बराबर टेन हो जाए, यानी कि टेन के हमको गुणनखंड करना है। तो यहाँ पर देखिए टेन के गुणनखंड क्या हो जाएंगे, टू इंटू फाइव और दो और पाँच को जोड़ करके हमको क्या करना है, सात लाना है। तो यहाँ पर देखिए दो और पाँच को जोड़ेंगे तो सात आ जाएगा। तो इस प्रकार से इसको तोड़ लेंगे। यहाँ पर देखिए तोड़ करके दिखाया गया है। अब देखते हैं आगे। तो यहाँ पर देखिए two x square plus five x plus two x plus five हो जाएगा। और अब क्या करेंगे, अब दो दो के जोड़े बना करके कॉमन ले लेंगे। तो यहाँ पर देखिए x कॉमन लेंगे तो टू एक्स प्लस फाइव हो जाएगा और यहाँ से वन कॉमन ले लेंगे तो टू एक्स प्लस फाइव हो जाएगा। अब एक ब्रैकेट में टू एक्स प्लस फाइव हो जाएगा और एक ब्रैकेट में देखिए एक्स प्लस वन बच जाएगा। तो इस प्रकार से ये इसके गुणनखंड हो जाएंगे। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए इसी प्रकार से इसके भी गुणनखंड कर लेंगे, x square minus seven x plus बारह। तो देखिए बारह के गुणनखंड करेंगे तो चार तीन बारह होता है, यानी कि चार और तीन को जोड़ करके सात लाया जा सकता है। तो यहाँ पर देखिए चार और तीन को इस तरीके से जोड़ लेंगे। यहाँ पर देखिए माइनस का सात है, तो यहाँ पर देखिए माइनस माइनस जुड़कर माइनस होते हैं, तो इस प्रकार से इसी तरीके से इसको माइनस माइनस तोड़ लेंगे। और यहाँ पर देखिए इसको एक्स को अंदर भेजेंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, देखिए यहाँ पर ये इतनी चीज़ आप लोगों को नोट नहीं करना, ये इतनी चीज़ यहाँ पर गलत दिया हुआ है। यहाँ पर देखिए x को अंदर भेजेंगे तो यहाँ पर देखिए x square minus four x और माइनस थ्री एक्स और प्लस बारह हो जाएगा। और फिर देखिए जो है आगे क्या करेंगे, यहाँ पर दो दो के जोड़े बना करके कॉमन ले लेंगे। तो यहाँ पर देखिए x कॉमन लेंगे तो कितना हो जाएगा, x minus four हो जाएगा। और फिर देखिए यहाँ पर जो है थ्री कॉमन लेंगे तो x minus का फोर बच जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर x minus four और x minus three ही इसके गुणनखंड हो जाएंगे। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है x square plus nine x plus twenty के गुणनखंड कीजिए। तो यहाँ पर देखिए ट्वेंटी के गुणनखंड करेंगे तो पाँच चौक बीस हो जाएगा और फिर देखिए नौ लाना है तो यहाँ पर पाँच और चार को जोड़ करके नौ लाया जा सकता है, तो वही काम यहाँ पर कर लेंगे। देखिए पाँच और चार को जोड़ करके नौ हो जाएगा। अब क्या करेंगे, दो दो के जोड़े बना करके कॉमन ले लेंगे। तो यहाँ से देखिए x common हो जाएगा तो x plus five बच जाएगा और यहाँ से देखिए फोर कॉमन हो जाएगा तो देखिए x plus five बच जाएगा। अब एक ब्रैकेट में x plus five हो जाएगा और एक ब्रैकेट में x plus four हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है cos three theta plus cos theta upon sine three theta plus sine theta बराबर काट टू थीटा सिद्ध करना है, यानी कि cos C plus cos D का यहाँ पर फार्मूला लगाना है। तो देखिए cos C plus cos D का फार्मूला होता है two cos C plus D by two और इंटू देखिए cos C minus D by two होता है। और देखिए जो है नीचे sine three theta plus sine theta दिया हुआ है। तो देखिए साइन जो है सी प्लस साइन डी का फार्मूला क्या होता है, तो देखिए sine C plus sine D का फार्मूला अभी पहले भी आप लोगों को बता चुके हैं, two sine C plus D by two into cos C minus D by two होता है। तो यहाँ पर वही फार्मूले लगाए गए हैं। और फिर देखिए दो से दो कैंसिल हो जाएगा, ऊपर देखिए यहाँ पर दो लिखा नहीं गया तो दो से दो कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए क्या बचेगा, यहाँ पर देखिए cos three theta plus theta upon two दिया हुआ है, तो देखिए ऊपर हो जाएगा फोर थीटा अपान टू, तो देखिए फोर थीटा अपान टू हो जाएगा, तो टू से फोर काटेंगे तो टू थीटा बचेगा, यानी कि यहाँ से कास टू थीटा हो जाएगा। और फिर यहाँ पर देखिए साइन, यहाँ पर देखिए इसी तरीके से साइन टू थीटा हो जाएगा। और यहाँ पर देखिए ये दोनों आपस में कैंसिल हो जाएंगे क्योंकि सेम मिल रहे हैं, तो यहाँ पर ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए cos two theta upon sine two theta हो जाएगा। और फिर देखिए कास अपान साइन किसका फार्मूला होता है, तो देखिए कास अपान साइन कॉट का फार्मूला होता है होता है। तो इस प्रकार से काट टू थीटा यहाँ पर हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए यहाँ पर काट टू थीटा ही सिद्ध करना था तो ये सिद्ध हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है tan square theta minus sine square theta बराबर tan square theta into sine square theta सिद्ध कीजिए। तो यहाँ पर देखिए tan square theta into sine square theta सिद्ध करना है। तो यहाँ पर देखिए tan square theta minus sine square theta यानी कि एल एच एस हम ले लेते हैं। और यहाँ पर देखिए टाइन स्क्वायर थीटा बराबर फार्मूला होता है sine square theta upon cos square theta, तो इसकी जगह पर हम ये चीज़ लिख देंगे और माइनस साइन स्क्वायर थीटा है तो माइनस साइन स्क्वायर थीटा कर लेंगे।
अब इन दोनों में से क्या करेंगे, देखिए साइन स्क्वायर थीटा कॉमन ले लेंगे, यानी कि ये कह लीजिए कि पहले हम जो है कास स्क्वायर थीटा जो है वो यहाँ पर एलसीएम ले लेंगे और एलसीएम लेंगे तो पूरे के होल बटे में कास स्क्वायर थीटा हो जाएगा और इसके गुणे में भी कास स्क्वायर थीटा आ जाएगा। और फिर देखिए जब साइन स्क्वायर थीटा कॉमन लेंगे तो यहाँ पर देखिए यहाँ से तो वन बच जाएगा क्योंकि साइन स्क्वायर थीटा पूरा कॉमन में चला जाएगा, तो यहाँ से वन बच जाएगा। और देखिए साइन स्क्वायर थीटा कॉमन लेंगे तो यहाँ देखिए ये कॉमन में चला जाएगा लेकिन कास स्क्वायर थीटा बच जाएगा, तो ऊपर देखिए one minus cos square theta बच जाएगा और नीचे जो है ये एलसीएम लिए हैं तो कास स्क्वायर थीटा था ही, तो यहाँ पर कास स्क्वायर थीटा ही रहेगा। और फिर देखिए यहाँ पर साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा और देखिए यहाँ पर one minus sine one minus cos square theta बराबर साइन स्क्वायर थीटा होता है, तो इसकी जगह पर साइन स्क्वायर थीटा रख देंगे और फिर अपान कास स्क्वायर थीटा हो जाएगा। और देखिए जो है sine square theta upon cos square theta बराबर होता है टेन स्क्वायर थीटा और इंटू साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा। तो इस प्रकार से देखिए यही हमें सिद्ध करना था, तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है साइन 48 डिग्री अपान कास 42 डिग्री प्लस कास 48 डिग्री अपान साइन 42 डिग्री बराबर टू, ये हमें सिद्ध करना है। तो देखिए यहाँ पर हम बायां पक्ष फिर से ले लेंगे, तो यहाँ पर देखिए साइन 48 डिग्री अपान कास 42 डिग्री प्लस कास 48 डिग्री अपान साइन 42 डिग्री दिया हुआ है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे कि ऊपर वाली जो साइन है वो जो है क्या करेंगे इनको चेंज कर लेंगे, यानी साइन को जो है 90 माइनस बयालीस कर लेंगे, यानी कि 90 में इसको तोड़ लेंगे। तो देखिए 90 में से बयालीस माइनस करेंगे तो 48 हो जाएगा। तो इस प्रकार से 48 को जो है 90 माइनस बयालीस में तोड़ लेते हैं और इसी तरीके से यहाँ पर कास को क्या करेंगे, कास 48 को कास 48 को भी 90 माइनस बयालीस में तोड़ लेंगे और इस प्रकार से देखिए साइन 90 माइनस थीटा क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर देखिए कास बयालीस डिग्री हो जाएगा। देख लेते हैं आगे, तो यहाँ पर देखिए कास बयालीस डिग्री हो जाएगा और इसी तरीके से साइन बयालीस डिग्री ऊपर हो जाएगा। और देखिए अब कास बयालीस डिग्री और कास बयालीस डिग्री दोनों आपस में कैंसिल हो जाएंगे और इसी तरीके से साइन बयालीस साइन बयालीस कैंसिल हो जाएगा। तो देखिए वन प्लस वन आ जाएगा और वन में वन जोड़ेंगे तो टू आ जाएगा। तो इस प्रकार से इसका जो दायां पक्ष है वो आ जाएगा। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए यदि कास ए बराबर under root three by two हो तो साइन ए का मान बताइए। कास ए बराबर under root three by two हो तो साइन ए का मान बताइए। तो देखिए यहाँ पर साइन ए बराबर क्या कर लेंगे, under root one minus cos square A कर लेंगे। देखिए यहाँ पर जो है one minus cos square A बराबर साइन स्क्वायर ए होता है, तो यहाँ पर साइन का अगर स्क्वायर हटाएंगे तो यहाँ पर रूट के अंदर क्या हो जाएगा, one minus cos square A हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये साइन का फार्मूला लगा लेंगे।
और फिर यहाँ पर देखिए one minus cos square A का मतलब यहाँ पर देखिए under root three by two का स्क्वायर हो जाएगा और under root three by two का स्क्वायर करेंगे तो तीन बटे चार हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए एक में से तीन बटे चार घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, तो देखिए यहाँ पर एलसीएम लेंगे तो चार माइनस तीन बटे चार हो जाएगा और चार में से तीन घटाएंगे तो एक आएगा, तो इस प्रकार से एक बटे चार आ जाएगा। अब रूट के अंदर है इसलिए यहाँ पर चार का वर्गमूल दो हो जाएगा और एक का वर्गमूल एक हो जाएगा, यानी कि एक बटे दो यहाँ पर आ जाएगा, जो कि बायां पक्ष है। इसका मतलब ये भी क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। देखिए यहाँ पर बायां पक्ष कहा गया है, यहाँ पर हमको सिद्ध नहीं करना था, बायां पक्ष यहाँ पर कोई नहीं है। यहाँ पर हमको क्या करना था, साइन ए का जो है मान निकालना था। तो यहाँ पर देखिए साइन ए का मान हमारा एक बटे दो हो जाएगा। यहाँ पर ये बायां पक्ष जो लिखा हुआ है गलत है, यानी कि हमको साइन ए का मान निकालना था, तो साइन ए का मान कितना हो जाएगा, एक बटे दो आ जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है साइन 210 डिग्री। देखिए साइन माइनस 210 डिग्री का मान ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर देखिए साइन 210 डिग्री जो माइनस में दिया हुआ है तो माइनस साइन 210 डिग्री हो जाएगा। और फिर यहाँ पर देखिए साइन 210 डिग्री को 180 प्लस 30 डिग्री में तोड़ लेंगे। तो यहाँ पर देखिए 180 प्लस 30 डिग्री में तोड़ेंगे तो यहाँ पर देखिए ये जाएगा थर्ड चतुर्थांश में, और थर्ड चतुर्थांश में देखिए क्या पॉजिटिव होता है, टेन एंड कॉट पॉजिटिव होता है, बाकी सब निगेटिव होता है। तो यहाँ पर देखिए पहले से नेगेटिव यहाँ पर पहले से ही दिया हुआ देख लीजिए, और उसके बाद फिर देखिए जो है टेन एंड कॉस पॉजिटिव, बाकी सब नेगेटिव, यानी कि यहाँ पर साइन आया है तो ये नेगेटिव हो जाएगा, तो यहाँ पर साइन थर्टी डिग्री हो जाएगा। और फिर देखिए माइनस का होगा तो माइनस का माइनस से गुणा होगा तो प्लस का हो जाएगा, तो इस प्रकार से साइन थर्टी डिग्री प्लस का हो जाएगा और साइन थर्टी डिग्री का मान वन अपान टू होता है। तो इस प्रकार से देखिए साइन थर्टी डिग्री का मान आ जाएगा एक बटे दो। और देखिए यहाँ पर साइन माइनस दो सौ दस डिग्री का मान पूछा गया था तो यही इसका मान हो जाएगा एक बटे दो। देखिए यहाँ पर हो सकता है कि ये चीज़ें आप लोगों की समझ में ना आ रही हो, तो इसके लिए देखिए एक होता है A S T C method. तो जो लोग अभी तक A S T C method नहीं जानते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताएं, तो आप लोगों को एक दिन A S T C method पढ़ा दिया जाए तो इस तरीके के जो भी क्वेश्चन हैं वो बहुत ही आसानी से उसकी सहायता से हल किए जा सकते हैं। तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये A S T C method जो है वो आपको आता है कि नहीं आता है। तो यहाँ पर देखते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, चक्रीय चतुर्भुज से आप क्या समझते हैं? चक्रीय चतुर्भुज से आप क्या समझते हैं? तो देखिए चक्रीय चतुर्भुज क्या होता है, किसी चतुर्भुज को चक्रीय चतुर्भुज कहते हैं यदि उसके चारों शीर्ष एक वृत्त पर स्थित हों, अर्थात एक वृत्त के अंतर्गत बने चतुर्भुज को चक्रीय चतुर्भुज कहते हैं। यानी कि यहाँ पर जैसे इस तरीके से कोई वृत्त बना हुआ है और इस तरीके से जो वृत्त जो चतुर्भुज है, चतुर्भुज के चारों शीर्ष जो हैं वो वृत्त की परिधि पर पड़ रहे हैं, तो वो क्या होगा, चक्रीय चतुर्भुज होगा। तो इस प्रकार से चक्रीय चतुर्भुज हो जाएगा। देखिए चक्रीय चतुर्भुज के जो सम्मुख कोण होते हैं वो प्रत्येक युग्म के कोणों का योग जो है 180 डिग्री होता है, अर्थात चक्रीय चतुर्भुज के जो सम्मुख कोण होते हैं वो एक दूसरे के संपूरक होते हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी चतुर्भुज की समांतर भुजाओं का प्रत्येक युग्म परस्पर समांतर हो तो उसे क्या कहते हैं। किसी चतुर्भुज की समांतर भुजाओं का प्रत्येक युग्म परस्पर समांतर हो तो उसे क्या कहते हैं। तो देखिए उसको समांतर चतुर्भुज कहते हैं, यानी कि जब प्रत्येक युग्म परस्पर समांतर हो तो उसे समांतर चतुर्भुज कहते हैं, और जब एक युग्म समांतर हो तो उसे क्या कहते हैं, समलंब चतुर्भुज कहते हैं। ये आप लोग निश्चित रूप से ध्यान रखना, क्योंकि ये दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि किसी चतुर्भुज की समांतर भुजाओं का प्रत्येक युग्म परस्पर समांतर हो तो उसे क्या कहते हैं, तो उसे समांतर चतुर्भुज कहते हैं। और जब कहा जाए समांतर भुजाओं का एक युग्म परस्पर समांतर हो तो उसे क्या कहेंगे, तो उसे समलंब चतुर्भुज कहेंगे। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, आयत का प्रत्येक कोण कितने डिग्री का होता है। आयत का प्रत्येक कोण कितने डिग्री का होता है। तो देखिए आयत का प्रत्येक कोण जो होता है वो 90 डिग्री का होता है। देखिए आयत इस तरीके से बनता है तो इसका जो प्रत्येक कोण है वो 90 डिग्री का होता है, और इसी तरीके से वर्ग का भी प्रत्येक कोण 90 डिग्री का होता है। देखिए जो आयत होता है उसकी आमने सामने की भुजाएं बराबर होती हैं, और जो वर्ग होता है उसकी चारों भुजाएं बराबर होती हैं। तो इस प्रकार से आयत और वर्ग दोनों आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, चतुर्भुज के अंतः कोणों का योग कितना होता है। चतुर्भुज के अंतः कोणों का योग कितना होता है। तो देखिए चतुर्भुज कोई भी हो, कैसा भी हो, उसके जो अंतः कोण होते हैं उनका योग 360 डिग्री यानी कि चार समकोण के बराबर होता है। ये आप लोग हमेशा याद रखना कि कोई भी चतुर्भुज दिया हो, कैसा भी चतुर्भुज दिया हो, उसके अंतः कोणों का योग पूछा जाए तो 360 डिग्री यानी कि जो है चार समकोण के बराबर होता है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्स स्क्वायर माइनस पच्चीस बराबर जीरो का वर्गमूल लेकर गुणनखंड ज्ञात कीजिए। एक्स स्क्वायर माइनस पच्चीस बराबर जीरो का वर्गमूल लेकर गुणनखंड ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर देखिए क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर माइनस पच्चीस बराबर जीरो दिया हुआ, तो यहाँ पर एक्स स्क्वायर को इधर ही रखेंगे, पच्चीस को पक्षांतर कर लेंगे, और फिर x बराबर क्या हो जाएगा, यानी कि x का स्क्वायर हटाएंगे तो इधर रूट लग जाएगा, और इस प्रकार से यहाँ पर देखिए जो है पच्चीस का वर्गमूल निकालेंगे तो प्लस माइनस पाँच आ जाएगा, यानी कि x की एक वैल्यू पाँच निकलेगी और एक वैल्यू जो है x की माइनस पाँच निकल आएगी। तो दोनों उत्तरों को एक साथ x बराबर प्लस माइनस लिखकर भी व्यक्त कर सकते हैं। तो देखिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यदि किसी समलंब की समांतर भुजाएं तीन सेंटीमीटर तथा चार सेंटीमीटर हैं तथा इसके मध्य की दूरी तीन सेंटीमीटर है तो समलंब का क्षेत्रफल निकालिए। यदि किसी समलंब की समांतर भुजाएं तीन सेंटीमीटर तथा चार सेंटीमीटर हैं तथा इसके मध्य दूरी तीन सेंटीमीटर है तो समलंब का क्षेत्रफल निकालिए। तो यहाँ पर देखिए समांतर भुजाएं तीन सेंटीमीटर और चार सेंटीमीटर दी हुई हैं और उनके बीच की दूरी एच तीन सेंटीमीटर दी हुई है। तो अब हम क्या करेंगे, समलंब के क्षेत्रफल का सीधे से फार्मूला लगा लेंगे और फिर समलंब का क्षेत्रफल निकाल लेंगे। तो चलिए देखते हैं आगे। तो देखिए समलंब के क्षेत्रफल का फार्मूला होता है एक बटे दो समांतर भुजाओं का योग गुणे उनके बीच की दूरी। तो यहीं पर यहाँ पर देखिए यही फार्मूला लगा हुआ है, एक बटे दो समांतर भुजाओं का योग गुणे उनके बीच की दूरी। तो यहाँ पर देखिए एक बटे दो और समांतर भुजाओं का योग तीन प्लस चार हो जाएगा और गुणे उनके बीच की दूरी तीन हो जाएगी। तो अब इसको सॉल्व कर लेंगे। तो यहाँ पर एक बटे दो और तीन और चार सात हो जाएगा और गुणे तीन कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए सात त्रिक इक्कीस बटे दो आ जाएगा और इक्कीस को दो से भाग करेंगे तो दस पॉइंट पाँच वर्ग सेंटीमीटर हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सम चतुर्भुज की रचना कीजिए जिसमें एक पचहत्तर डिग्री का कोण तथा देखिए जिसमें एक पचहत्तर डिग्री कोण तथा एक भुजा छः पॉइंट टू सेंटीमीटर हो। यानी कि एक समचतुर्भुज की रचना करना जिसमें एक कोण दिया हुआ है और एक भुजा दी हुई है। तो देखिए इसको कैसे जो है इसकी रचना कैसे करेंगे। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक 6.2 सेंटीमीटर की ए बी रेखा खींचेंगे और उसके बाद देखिए कहा गया है, देखिए रचना के चरण यहाँ पर लिखे हुए हैं। सबसे पहले 6.2 सेंटीमीटर का एक रेखा खंड खींचेंगे और उसके बाद लिखा हुआ कि बिंदु ए से कोण पी ए बी पचहत्तर डिग्री बनाया तथा उसमें से 6.2 सेंटीमीटर ए डी काटा। तो यहाँ पर देखिए इस ए बिंदु पर 75 डिग्री का कोण बनाती हुई एक भुजा इस तरीके से खींचेंगे और उसके बाद फिर देखिए ये सम चतुर्भुज है, यानी कि इसकी चारों भुजाएं बराबर होंगी। तो यहाँ पर देखिए 75 डिग्री का कोण बनाती हुई ये भुजा खींचेंगे और उसके बाद फिर देखिए 6.2 सेंटीमीटर एक भुजा दी हुई है, तो यहाँ पर इस भुजा से जो है 6.2 सेंटीमीटर का जो है एक नाप लेकर के प्रकार में और इस तरीके से चाप लगा देंगे। तो यहाँ पर देखिए ये जो डी बिंदु मिलेगा तो ये ए डी हो जाएगा, यानी कि ये भी 6.2 सेंटीमीटर हो जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर डी बिंदु मिल जाएगा। और उसके बाद देखिए तीसरा क्या है, बिंदु बी से कोण Q B A A D के समांतर रेखा खींचा। यहाँ पर देखिए अब क्या करेंगे, देखिए सेट स्क्वायर की सहायता से यहाँ पर इस भुजा के समांतर ये भुजा जो है खींच लेंगे, यानी कि यहाँ पर देखिए सेट स्क्वायर की सहायता से क्या करेंगे, जो ए डी भुजा खींचे हैं इस ए डी भुजा के समांतर ये भुजा खींच लेंगे और फिर जो है प्रकार में 6.2 सेंटीमीटर की दूरी लेकर के और बी को केंद्र मान करके यहाँ पर भी एक चाप लगा देंगे, यानी कि जो है यहाँ पर सी बिंदु मिल जाएगा और ये भी 6.2 सेंटीमीटर की रेखा हो जाएगी और फिर सी को डी से मिला देंगे। तो इस प्रकार से समचतुर्भुज ए बी सी डी जो है हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है वर्ग क्या है, वर्ग क्या है। तो देखिए वर्ग एक आयत है जिसकी दो क्रमागत भुजाएं बराबर होती हैं।
देखिए अभी पहले भी आप लोगों को बता चुके हैं कि वर्ग की चारों भुजाएं बराबर होती हैं, उसका प्रत्येक कोण 90 डिग्री का होता है। तो यहाँ पर देखिए वर्ग की क्या परिभाषा दी गई है कि वर्ग एक आयत है जिसकी दो क्रमागत भुजाएं बराबर होती हैं। तो देखिए मान लीजिए इस तरीके से कोई एक भुजा खींची गई और क्रमागत भुजाओं मतलब यहाँ पर ये क्रम से भुजा है और ये दोनों अगर बराबर हो गई तो देखिए इसके बराबर ये हो जाएगी और इसके बराबर ये हो जाएगी। तो इस प्रकार से ये क्या हो जाएगा, ये एक वर्ग हो जाएगा, यानी कि वर्ग एक आयत है जिसकी दो क्रमागत भुजाएं बराबर होती हैं। तो देखिए दो क्रमागत भुजाएं बराबर होंगी तो इसके चारों भुजाएं बराबर हो जाएंगी। तो इस प्रकार से ये एक वर्ग हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है गुणनखंड विधि से निम्नलिखित का घनमूल ज्ञात कीजिए। गुणनखंड विधि से निम्नलिखित का घनमूल ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर देखिए जो है सात सौ उनतीस दिया हुआ है और इसका घनमूल ज्ञात करना। तो यहाँ पर देखिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, इसके गुणनखंड कर लेंगे। तो देखिए तीन से काटेंगे इसको, तो देखिए तीन दुन्ना छः और तीन चौक बारह और तीन त्रिका नौ, यानी कि दो सौ तैंतालीस आ जाएगा। फिर तीन से काटेंगे तो देखिए इक्यासी आ जाएगा, तीन अवट है चौबीस और तीन एक कम तीन। फिर तीन से काटेंगे तो देखिए तीन दूना छः और तीन सत्ते इक्कीस, यहाँ पर सत्ताईस आ जाएगा। फिर तीन से काटेंगे तो नौ आ जाएगा और फिर तीन से काटेंगे तो तीन आ जाएगा और फिर तीन से काटेंगे तो तीन एक कम तीन हो जाएगा। इस प्रकार से ये इसके गुणनखंड हो जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए जो है कितना हो जाएगा, देखिए कितने तीन आ रहे हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, छः तीन आ रहे हैं। तो इस प्रकार से देखिए यहाँ पर जो है यहाँ पर नौ इसका, यानी कि इस तरीके से छः तीन लिखेंगे, तीन गुणे तीन गुणे तीन गुणे तीन गुणे तीन और गुणे तीन, इस तरीके से रूट के अंदर इनको लिखेंगे और फिर तीन तीन के जोड़े बनाएंगे और तीन के जोड़े में से एक अंक बाहर आएगा। तो यहाँ पर देखिए एक अंक जब बाहर आएगा तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, देखिए तीन गुणे तीन हो जाएगा, यानी कि तीन त्रिका नौ इसका आंसर आ जाएगा। यहाँ पर देखिए सिर्फ रूट के अंदर जो है तीन लिखा हुआ, तीन नहीं, यहाँ पर तीन की पावर छः होना चाहिए। तो तीन की पावर छः होगा तो यहाँ पर देखिए नौ आ जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ पर देखिए ने, नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित दी गई संख्याओं का औसत ज्ञात करें। निम्नलिखित दी गई संख्याओं का औसत ज्ञात करें। तो यहाँ पर देखिए कौन कौन सी संख्याएं हैं, सात चार एक नौ छः चार एक नौ छः चार। तो यहाँ पर देखिए संख्याओं को सबसे पहले हम गिन लेंगे कितनी संख्या है। तो यहाँ पर देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस संख्याएं हैं। तो देखिए जो औसत होता है, औसत का फार्मूला होता है कि जो पद दिए होते हैं उनका योग ज्ञात कर लेते हैं और बटे उनकी कुल संख्या जो होती है वो कर लेते हैं, यानी कि औसत बराबर पदों का योग बटे पदों की संख्या होता है। तो यहाँ पर देखिए पदों का योग ज्ञात कर लेंगे तो पदों का योग देखिए इक्यावन आ रहा है और कुल संख्या कितनी है, दस है। तो इक्यावन बटे दस कर लेंगे तो यहाँ पर देखिए फाइव पॉइंट वन आ जाएगा। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा। तो इस प्रकार से आज के सारे क्वेश्चन समाप्त होते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये सारे क्वेश्चन आप लोगों को अच्छे समझ में आ गए होंगे। दोस्तों यदि हमारा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे हमारे आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।